Hello everyone, welcome to Hindi voice. Gopal Gahmari की सौ साल पुरानी जासूसी कहानी gerua baba. सुपरिटेंडेंट साहब हैं, ऑफिस में जा, ऑफिस में। हाथ में एक लिफाफा लिए हुए एक लड़के ने पूछा। भीतर से दाई का जवाब पाकर कहने लगा, किधर ऑफिस है, किधर? आमर पौड़दा, ऑफिस नहीं जानता, कैसा आदमी है? कहती हुई एक दाई निकल आई। दाई आई तो थी अनखाई हुई, लेकिन सामने एक सुंदर लड़के को हाथ में चिट्ठी लिए देखकर हंसती हुई बोली, लाओ देखिए तो किसका है। पढ़कर उसने लड़के को लिफाफा लौटा दिया। कहा, हाँ सुपरिटेंडेंट साहब का है, ले जाओ, वो देखो फाटक दिखलाई देता है, उसी में ऑफिस है, जाओ। लड़का बॉय मैसेंजर था, दौड़ता हुआ ऑफिस में गया। एक महाशय कुर्सी पर बैठे रजिस्टर उलट रहे थे। नमस्ते कहकर उसने चिट्ठी दी। जवाब में जो निकला उनके कर्ण से बाहर नहीं हुआ था कि लड़के ने कहा, यहाँ अभिवादन लेने का दस्तूर नहीं है क्या? इस छोटे से लड़के का वज्र सा उल्हाना कुर्सी वाले को भेद गया। कहा, नमस्ते के जवाब से अधिक ज़रूरी तो तुझको चिट्ठी का जवाब चाहिए, जाओ उस कमरे में। लड़का चिट्ठी उठाकर ये कहता हुआ चला, हाँ तभी ना, मैं तो समझा था कि आप ही सुपरिटेंडेंट है। जो सुपरिटेंडेंट होगा वो अभिवादन को इस तरह लात नहीं मारेगा, न तुम ताम ही करेगा। बात यह है कि वह कुर्सी पर का बैठा हुआ ऑफिस का आदमी नहीं, शहर का था, जिसका कोई पहचान का आदमी उसी कुर्सी पर बैठकर काम करता था, लेकिन अभी तक वह आदमी नहीं आया था। इसी से वह अपनी पहचान वाले की कुर्सी पर बैठ उसकी राह देखता था। इस आदमी का अनोखा स्वभाव था। जब इसको कोई सलाम करता, आपसे सलाम करता था। जब कोई आदाब कहता तो आदाब भी कहता, कोई गुड बाय करता तो आप गुड बाय भी करता था। लेकिन जब कोई नमस्ते कहता तब ये कहता था कि हम नहीं समझते। लेकिन लड़के के नमस्ते कहने पर अपनी वह बात भी भूल गया और भीतर जाने का इशारा करके आप वहाँ से उठ खड़ा हुआ। जब लड़का भीतर जाकर एक बड़े कमरे में पहुंचा, सामने ही बैठे गंभीर पुरुष को देखकर पूछा, सुपरिटेंडेंट साहब कहाँ है, क्या काम है? लड़का बोला, चिट्ठी लाया हूँ। किसकी है, लाओ। मात नवाकर उसने चिट्ठी दी। झट उन्होंने खोलकर पढ़ा और उसी दम जवाब लिखा, आपको आदमी भेजा गया है। लड़का जवाब लेकर चला गया। हम वहाँ चिट्ठी भेजने और जवाब देने वाले दोनों का परिचय देना चाहते हैं। शहर का नाम हम नहीं बतलाएंगे, न सन न महीना या तारीख ही का पता देंगे। शहर का नाम अलकापुर कहेंगे। दिनों की बात हम कहते हैं, उन दिनों वहाँ सेवा समिति स्थापित हो गई थी, जो मेले ठेले और समय पर राजा प्रजा दोनों को सहायता देती थी और लोगों के उसके काम पर बड़ी श्रद्धा भक्ति थी। उसको मेंबरों की मुस्तैदी और परोपकार के कारण सब लोगों को उस समिति पर बड़ा विश्वास था। समिति में दो आदमी ऐसे थे जो जासूसी का काम करते थे। इस कारण बड़े बड़े लोग अपने संगीन मामले पुलिस में रपट करके उसी सेवा समिति के हाथ में सौंपते और सफलता पाकर जी से प्रसन्न होते और उनके काम करने वालों को पुरस्कार देते थे।
आज जो चिट्ठी आई वह भी इसी तरह की थी। उसमें इतना ही लिखा था कि आप अपने गेरुआ जासूस को फ़ौरन भेजिए, बहुत ही ज़रूरी काम आ पड़ा है। समिति में एक विकट जासूस थे जो ऐसे ही भेद भरे गूढ़ मामलों में छोड़े जाते थे। वह सदा गेरुआ पहने रहते थे, इससे सब लोग उनको gerua baba कहा करते थे। सुपरिटेंडेंट ने gerua baba को बुलाकर वह चिट्ठी दे दी और लड़के को जवाब देकर विदा किया। इधर gerua baba भी रवाना हो गए। जब वह चिट्ठी भेजने वाले मुरलीधर के दरवाजे पहुंचे तब देखा कि मुरलीधर शहर से बाहर सदर में रहते हैं। पता मिला कि नौकरी से पेंशन लेकर उन्होंने बड़े लंबे चौड़े मैदान में तीन महल का मकान बनाया है। मकान के चारों ओर कोई चार बीघे में एक सुंदर बाग लगाया है। बड़े हॉल के बगल वाले कमरे में एक सफ़ेद संगमरमर के टेबल के सामने कुर्सी पर बैठे एक महाशय मानो किसी की राह देखते हैं। उज्जवल गोरा बदन देखने से ही जान पड़ता है कि कोई भाग्यवान आदमी है। उन्होंने पूछा, आप सेवा समिति से आए हैं? जी हाँ। तब आदर से बिठाकर कहने लगे, आपसे मैं एक अद्भुत घटना बयान करता हूँ, आप दया करके इसका पता लगाइए। आप सब आदि से अंत तक कह जाइए। मेरी एक लड़की है, नाम उसका प्यारी है। उसकी शादी दो साल बीते सेठ दुर्गा प्रसाद के लड़के मूलचंद से कर चुका हूँ। लड़की का वहाँ उसके गुणों से बड़ा आदर है। सास ने हीरे मोती के जड़ाऊ गहने बहुत भेजे थे। हीरे का एक जड़ाऊ हार, एक सिरबिंदी, एक जोड़ा कान का और एक नाक का गहना था। एक बड़ा हीरा जड़ा जूड़े का चंदवा, एक चंपा गली, सब मिलाकर तीस हजार का माल था। उस सनीचर को न जाने किस कुसाइत में यहाँ पहुंचा कि कल शुक्रवार को रात को सब गायब है। गेरुआ बोला, तो मुझे उन्हीं गहनों का पता लगाना होगा क्या? जी हाँ, मैं आपको अच्छी तरह खुश करूंगा। आप इन गहनों का पता लगा दीजिए। देखिए, ये गहने चढ़ाव के हैं, इनके नहीं मिलने से मेरी कितनी बदनामी है, सो आप समझ सकते हैं। अब gerua baba ने उन चोरी की गई चीज़ों का दाम, नाम, वजन, रंग सब अच्छी तरह ऐसा लिख लिया कि देखते ही पहचान सके। फिर मुरलीधर ने उनसे कहा, एक बात बड़े अचरज की है कि चोर गहनों का बॉक्स यही फेंक गया है। उसके देखने से जान पड़ता है कि चोर करके जोर करके वह खोला गया है। मैंने आदमियों को तो अच्छी तरह घुमा फिरा कर हिला डुला कर जांच लिया है, इनसे कुछ पता नहीं चलता। गेरुआ बोला, चिंता नहीं। मुरलीधर, दो बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, किसी को मैंने अभी तक वह नहीं कहा। कहिए। पहली बात तो यह है कि गहनों के बॉक्स के किनारे पर खून लगा था। मालूम हुआ कि जल्दी में खोलते समय बॉक्स का कोना खोलने वाले की देह से लगने से खून निकला है और मेरी लड़की की एक लौंडी जिसका नाम फेंकनी है, उसके हाथ में भी कट जाने का दाग है। यह लौंडी अभी हमारे यहाँ नहीं आई है, इसके ऊपर ज़रा ख्याल रखता हूँ, लेकिन अगर उसी ने चुराया है तो रंग ढंग से कुछ भी नहीं पहचानी जाती।
दूसरी बात यह है कि मेरी छोटी लड़की जो नौ बरस की है, आज यह एक हीरा मेरे पास लाई है। यही कहकर मुरलीधर ने एक हीरा जासूस के आगे निकाल कर रख दिया। gerua baba ने देखा कि बड़ा चमकदार और दामी हीरा है। आकार में छोटा होने पर भी चमक दमक से वह अंधियारे घर का उजियाला है। मुरलीधर, इसको वह कहती है कि लौंडी फेंकनी के कमरे में बॉक्स के नीचे मिला है। यह उन्हीं गहनों में से एक में जड़ा था, मालूम होता है उससे उखाड़ लिया गया है। अच्छा, जिस कमरे में ये सब गहने थे उसको एक बार हमें देखना चाहते हैं। अब मुरलीधर gerua baba को प्यारी के कमरे में ले गए। उन्होंने कमरे को अच्छी तरह देखा। उनकी समझ में नहीं आया कि भीतर कैसे आदमी आया होगा, क्योंकि बाहर से ऊपर चढ़ने के लिए कुछ उपाय नहीं था। एक खिड़की से एक फव्वारा तीन चार फीट की दूरी पर पानी फेंक रहा था, लेकिन वह बहुत पतला था, यहाँ तक कि वह बहुत बोझ भी नहीं ले सकता था। अगर कोई उस पर चढ़ता तो सब लिए दिए गिर जाता और कोई भी उपाय बाहर से चढ़ने का नहीं था। सब देख सुनकर gerua baba ने एक बार उन सब लोगों को देखने का इरादा किया जो उस घर में रहते थे। अब सब लोग बारी बारी से आने लगे और जासूस उनको कुछ पूछ पाछ कर विदा करने लगे। इससे मुरलीधर की लड़की प्यारी को भी आना पड़ा। दो चार बात ही, ही gerua baba ने उससे पूछी, लेकिन उतने में ही प्यारी का चेहरा फक हो गया था। उसने जासूस से कहा, मैं तो बहुत हैरान हूँ, कैसे क्या हुआ? देखिए, इस कमरे में एक ही तो दरवाज़ा है, इसके सिवाय जिस चाबी से यह बंद था वैसी चाबी भी किसी की नहीं थी। इसके जोड़ की चाबी नहीं है और चाबी मैं ख़ास अपनी जेब में रखती हूँ। आप जब रात के आठ बजे पीछे वाले दालान में गई तब आपके गहनों का बॉक्स कपड़ों के बॉक्स के ऊपर ही था? हाँ। इतना सुनने पर gerua baba ने दीवार को अच्छी तरह नीचे से ऊपर देखा कि क्या जाने कोई चोर दरवाज़ा हो, लेकिन कहीं कुछ भी पता नहीं चला। न छत में ही ऐसा कहीं रोशनदान या छेद मिला जिससे बाहर का आदमी भीतर आ सके। ये सब अच्छी तरह देख चुकने पर फेंकनी लौंडी उनके सामने आई। वह पश्चिमी हिंदुस्तान की रहने वाली थी। उसका चेहरा घूर कर जासूस ने कहा, ये तो बतलाओ लौंडी कि जब रात को गहनों का बॉक्स चोरी गया उससे पहले ही तुम्हारे हाथ में यह जख्म था या पीछे हुआ? सुनते ही फेंकने का रंग उतर गया। वह कुछ सेकंड तक गेरुआ का मुंह ताकती रह गई। फिर उन्होंने पूछा, जख्म होने और खून गिरने की बात याद है या नहीं? याद क्यों नहीं है साहब, और गहनों के बॉक्स पर भी खून गिरा है। अच्छा बतलाओ, तुम्हारे हाथ पर यह खून कैसे लगा? एक आलपिन के गड़ जाने से यह खून निकला है। इतने में मुरलीधर के मुंह से निकला, बेतहाशा, अरे तू निकल गया। gerua baba ने रोक दिया और आप लौंडी को हाथ पकड़कर उलट पुलट कर देखने लगे। मालूम हुआ कि एक जख्म है और आलपिन या सुई से पतली चीज से नहीं हो सकता। अब gerua baba ने वह हीरा दिखाकर पूछा, अच्छा तुम्हारे कमरे में बॉक्स के नीचे यह कैसे गया? लौंडी अचकचाकर कई सेकंड तक वह हीरा देखती रही, फिर चकित होकर कहने लगी, आपको इसको मेरी कोठरी में पाया है क्या?
आपने इसको मेरी कोठरी में पाया है क्या? इस समय उसका चेहरा देखकर कुछ और अटकल तो नहीं हो सका। उन्होंने जवाब में कहा, हाँ हाँ। अब तो लौंडी हाथ जोड़कर आंखों में आंसू भरकर जासूस से विनती करने लगी, देखिए साहब, आपकी बातों से मालूम होता है कि मुझे ही आप चोर समझ रहे हैं, लेकिन मैं इस मामले में बिल्कुल बेकसूर हूँ। जिसकी कही है उसकी कसम खाकर मैं कह सकती हूँ कि मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ। बबुई का गहना किस बॉक्स में वहाँ रहता है मुझे कुछ भी मालूम नहीं था। अगर मुझे मालूम हो तो उसे बचाऊंगी कि ऐसी नमक हमारे हरामी करूंगी, हमारी दोनों आंखें फूट जाए जो हमको कुछ भी मालूम हो तो। प्यारी बाई भी उसी कमरे में मौजूद थी। लौंडी की ओर होकर बोली, नहीं, लौंडी पर मेरा पूरा विश्वास है और वह उस घर में जाएंगी कैसे? ताला बंद था। यह कहे कि चाबी की नकल उसने बनवा ली थी तो वह बात भी नहीं है। जासूस ने चाबी मांगकर देखी तो वह एक नए ढंग की थी। जब तक उसकी छाप मोम से लेकर दूसरी नकल न तैयार की जाए तब तक ताला हरगिज नहीं खुल सकता। जब लौंडी की पूछताछ हो चुकी, उस कमरे से और सब लोग विदा कर दिए गए। जासूस ने कहा, गहनों को बरामद करना और चोर को पकड़ना तो काम दो काम है और दोनों के लिए समय दरकार है, और ये घटना ऐसी है कि जल्दी पता लगाने का ढंग नहीं है। मैं चाहता हूँ कि घर का कोई आदमी घटना का हाल कहीं किसी पर जाहिर न करे, अखबार वगैरह में भी खबर न छपे। आप इन सब बातों पर ध्यान रखिए। अच्छा, फेंकनी को आपने कैसे पाया? मुरलीधर ने पूछा। वह तो हमको बेगुनाह मालूम होती है, गेरुआ बोला। आप ऐसा क्यों समझते हैं? मुझे तो ऐसा ही मालूम होता है। खैर, अब मैं जाता हूँ, जब ज़रूरत होगी आपसे मिलूंगा या खबर कर दूंगा। यही कहकर जब gerua baba बाहर निकले तो बगल के एक कमरे से एक बुढ़िया सामने आई और जासूस को इशारे से बुला ले गई। उसके घर जब gerua baba जाकर बैठे तो उसने पूछा, आपने फेंकनी से बातचीत की है? गेरुआ बोला, हाँ, जो कुछ पूछना था सो तो पूछ लिया। तो जवाब पाकर आपने उसको कैसा समझा है? मुझे तो लौंडी बेकसूर मालूम हुई। तब गहने से वह हीरा कैसे गिरकर उसकी कोठरी में जा पड़ा? आपको हीरा की बात पहले से ही मालूम है क्या? मैं इस हीरे की बात नहीं साहब, बहुत सी बातें जानती हूँ, किसी से कहा नहीं, आपको गंभीर आदमी देखकर कहती हूँ, क्योंकि यह सब बातें पहले से जाहिर हो जाने पर असल चोर खबरदार हो जाएगा और माल भी न मिलेगा। उस शनिचर की रात बड़ी भयावनी थी। फेंकनी उस अंधेरे में किसी मर्द से बात करती थी, जरा दूर थी, इससे मैं सब बातें तो नहीं समझ सकी, लेकिन मर्द की दो एक बातें सुनने में आई। वह कहता रहा कि प्यारी की कौन खिड़की बगीचे की ओर खुली है। इसके बाद कुछ देर तक बुढ़िया चुप रही। gerua baba ने कहा, सब बातें कह जाओ, रुकती क्यों हो? बुढ़िया बोली, उसके बाद की बातें समझ में ठीक से नहीं आई, लेकिन एक और मामला मैं बतलाती हूँ जिससे मालूम होगा कि दोनों किस गरज से वहाँ अंधेरे में मिले थे। वो बात यह है कि कल जब पहर रात बाकी थी तो बगीचे के किनारे किसी की आहट मिली। मालूम हुआ कोई तेजी से दौड़ा जाता है। फिर साय साय फुस फुस सुनाई दिया। इतना मैंने बहुत धीरे धीरे सुना।
तब अंत में यही हुआ कि जान नहीं बचेगी। उसके बाद ही मैंने देखा कि एक आदमी किनारे किनारे दौड़ा जाता है। बादल हट गए थे, अंधियारे पाक की दशमी का चांद निकल गया था। उसी उजियाली में मैंने उस मर्द को दौड़ते हुए अपनी आंखों देखा था। वह बगीचे के फाटक की ओर गया था। उसका एक हाथ छाती पर था, जिसमें एक चमकता हुआ जड़ाऊ जेवर था। मैंने चांदनी में उसकी चमक देखी थी। गहना बड़ा कीमती था, इसमें संदेह नहीं है। अच्छा, उस आदमी को आप पहचानती है या नहीं? पहचानती क्यों नहीं, वह थे तो मूलचंद मुरली ही बाबू के दामाद। हैं, प्यारी के मालिक ही थे? हाँ वही थे, वही गहना लिए जा रहे थे। हाँ, और गहना प्यारी बाई का ही था। मैं सब गहना उनका पहचानती हूँ। तो क्या आप समझती है कि दामाद ही ने यह काम किया है? मोको समझने वमझने से कुछ मतलब नहीं, न मैं कभी उसको जानती हूँ कि ऐसा है, लेकिन जो आंखों से देखने में आया वही आपसे कह दिया। चोर साहू आप जाने। जब गेरुआ बाबा ने बुढ़िया से यह सुना कि घटना आधी रात के बाद हुई है, तब दो चार ज़रूरी बातें पूछने के लिए फिर प्यारी के पास लौट आए। देखा तो पीछे पीछे वो बुढ़िया भी धीरे धीरे चली आ रही है। जब प्यारी के सामने पहुंचे, देखा तो वो उदास आंखों से ताक रही है, चेहरा सकपकाया हुआ है। गेरुआ बाबा ने पूछा, अच्छा पाहुन मूलचंद जी कब यहाँ आए थे? कल सूरज डूबने पर, प्यारी ने कहा। वह कब तक यहाँ रहे? रात भर तो ठहरे ना? ना ना, कल ही रात के दस बजे चले गए। कहते थे जल्दी विदेश जाने की साइत है। प्यारी बोली, उनके जाने पर कितनी देर पीछे आपके गहने चोरी गए? जब वह चले गए तब मैं नीचे आई और थोड़ी देर पीछे ऊपर गई, देखा तो गहने नहीं हैं। जब आप संध्या को कल नीचे गई थी तब गहना था? इसमें तो कुछ संदेह नहीं है ना? नहीं, इसमें कुछ संदेह की बात नहीं है। आपने अपने कमरे से खिड़की की राह बगीचे में देखा था? कोई आदमी था? मैं तो साहब खिड़की की ओर नहीं गई, न किसी को देखा ही था। प्यारी बोली, अच्छा आपके गहने मूलचंद ने देखे थे? हाँ देखे थे, और ये भी कहा था कि ये बहुत दामी है। अब गेरुआ बाबा वहां से बाहर निकले, लेकिन आसपास अच्छी तरह उन्होंने जांचा, चारों ओर बगीचे में भी घूमे। यह भी देखा कि चार दीवारी में किधर किधर को दरवाजे हैं, लेकिन किसी को उनकी जांच की कुछ खबर नहीं हुई। यह सब देखकर गेरुआ जासूस सदर सड़क पर जब पहुंचे तो देखा फेंकनी बगीचे के फाटक से निकलकर तेजी से सड़क पार कर गई। मालूम हुआ कोई चीज़ छाती पर रखे है, लेकिन बड़ी ही सावधानी से छिपाई जा रही है। एक बार उसने वहां हाथ रखकर देखा कि है या नहीं, फिर बेफिक्र होकर चलने लगी। गेरुआ बाबा भी झपट कर उसके पास पहुंचे और रोककर कहा, सुन तो फेंकनी, सुन तो। अरे आप हैं, इधर कहाँ से? कहकर फेंकनी खड़ी हो गई। जासूस ने कहा, ये चोली के नीचे चिट्ठी किसकी रखे है रे? कहा चिट्ठी? कहा मैं चिट्ठी काहे रखूंगी, मुको कौन काम है? गेरुआ बोला, चालाकी मत कर फेंकनी, दिखा चिट्ठी किसकी है, ये दिखाए जाने वाले नहीं माए पावेगी।
ये दिखाए जाने नहीं पावेगी, फेंकनी धीरे से बोली। अरे कोऊ की चिप छिपी चिट्ठी हो तब? अच्छा लिखा किसने है? कोऊ तो लिखे ही होगा ना, बता तो कौन ने भेजा है? अरे यह सब तो घरू बातें। अरे बतलाती है सीधी तरह से कि नहीं? बबुई की तो है। किसको लिखा है? आप सब पूछ लेंगे। बोल बोल किसको देने जाती है? अपनी सासरे को लिखिन है। अच्छा देखिए तो क्या लिखा है। अब फेंकनी बड़ी सकपकाई। गेरुआ ने कहा, इधर उधर मत कर, दे दे सीधी तरह से, जानती है हमको कि नहीं? जानने की बात नहीं, लेकिन कोऊ के भीतर की बात आप काहे वास्ते देखने को चाहत है? बस सीधे देती है कि हवालात जाएगी, बोल। हाथ जोड़कर फेंकनी बोली, ना हुजूर, बबोई से कसम करके आई नहीं तो दिखा देती। अरे सीधे देती है या हवालात में चलकर देगी? अच्छा चल तेरे कपड़े उतार जाएंगे तब देगी, भल मनसाहत का जमाना नहीं है। जब फेंकनी ने देखा कि इन देवता से नहीं बच सकती, तब लाचार होकर दे दिया। जासूस ने देखा कि उस पर मूलचंद का नाम लिखा है। झट उसे जेब में रखा और कहा, देख फेंकनी, किसी से ये बात कहना मत। थोड़ी देर बाद ठीक समय पर जाना और कहना आना कि चिट्ठी दे आई हूँ। आज कचाकर फेंकनी बोली, अरे इतना झूठ, बबुई से सब झूठ जाकर कहूंगी। नहीं कहेगी तो हवालात ही पसंद है। बाप रे बाप, हवालात कहकर फेंकनी चौंक उठी। gerua baba ने कहा, नहीं तो कहता हूँ जो सुन, और जा जैसा कहता हूँ वैसा कर, नहीं तो जेल में भर दूंगा। तू समझती है कि नहीं? यही कहकर जासूस ने लिफाफा खोला। उसमें यो लिखा था, प्यारे, आप तो विदेश जाने वाले हैं, उसमें देर न कीजिए, चल दीजिए। जिन चीज़ों को देखकर आपने खुशी जाहिर की थी उनकी बात क्या कहूँ, मेरा तो सर्वनाश हो गया। आपको बगीचे से जाती बेर देखा था, सब जानती हूँ, लेकिन अपने अभाग्य की बात क्या लिखूँ, जो होना था सो हो गया। आप ही की प्यारी। चिट्ठी पढ़कर जासूस ने समझ लिया कि जिसको प्यारे लिखा गया है उसको बड़ी चालाकी से खबरदार किया गया है। तो क्या मूलचंद ने ही यह कुकर्म किया है? क्या बात है, मूलचंद भले घर का लड़का है, चाल चलन में खराबी की बात अभी तक नहीं सुनी गई, फिर ऐसा आदमी अपनी स्त्री के गहने क्यों चुरा लेगा? लेकिन परदेश जाना है, इसके खर्च के लिए कुछ दरकार तो होगी, इतना दामी माल की क्या ज़रूरत है? इसके सिवाय प्यारी ने उनको बगीचे से होकर जाते देखा। जानती सब है लेकिन कुछ किसी से जाहिर नहीं करती। जान पड़ता है पति की फजीयत और बेइज्जती से डरती है। सोचती है जिसको पति के सिवाय जगत में दूसरी गति ही नहीं, वह स्वामी का दोष कैसे जाहिर करेगी। खैर, अब देखना है कि आगे कौन कैसा उतरता है। ऐसी लिखावट को पाकर हाथ से खोना ठीक नहीं।
अब वहां से gerua baba अपने ऑफिस की ओर चले। वहां पहुंचते ही सेवा समिति के सुपरिटेंडेंट अवधेश नारायण से भेंट हुई। अलग एकांत में ले जाकर सब हाल उनसे आदि से अंत तक कह दिया। अवधेश नारायण ने देखा कि मामला साधारण है, चोर पकड़ने का काम है, इस कारण गे, इसमें gerua baba का अकेले ही काम है। यही सोचकर उन्होंने कहा, तो इसमें तो आप ही सब कर डालेंगे, कहिए आपको संदेह किस पर आता है? ढंग से तो जान पड़ता है कि उसी मूलचंद का यह सब काम है। और फेंकनी को आप इसमें नहीं समझते? हाँ, उसको तो मैं बेदाग देखता हूँ, लेकिन उसके हाथ का जख्म देखकर मैंने उस पर भी नज़र रखने का ठीक प्रबंध कर दिया है। ठीक है, आप जो कार्रवाई उचित समझते हैं कीजिए, इसके लिए और किसी की ज़रूरत नहीं है। अगर कभी काम पड़े तो फ़ौरन कहिएगा। लेकिन एक बात मैं आपसे कह देना चाहता हूँ, मुरलीधर के पहले का हाल इस मामले में दरकार होगा। इस कारण याद रखिए कि दस बरस हुए उनकी स्त्री मर चुकी है। वह उनकी प्यारी स्त्री थी, उनको यह बहुत मानते थे। यहाँ तक कि दुलार का फल बुरा हुआ और इनके मित्रों में से एक के साथ वह निकल गई। उस समय वह गर्भिणी थी, नाम उनका देवी बाला था। कुछ दिन तक देवी बाला का पता नहीं लगा। एक बार अपने पेट से जन्मे हुए एक लड़के की बात उन्होंने मुरली बाबू को लिखी थी। मुरली ने उस लड़के को लाने वाले के लिए बहुत इनाम देने का लोभ देकर ढिंढोरा पिटवाया था, लेकिन कहीं उसके लड़के या उसकी माँ का फिर पता नहीं चला। यहाँ उन्होंने अपना निवेदन पत्र भेजा था। उसके बाद दो साल हुए उन्होंने अपनी लड़की प्यारी बाई का विवाह किया। ब्याह किसी भले घर के पात्रा से किया है, लेकिन ब्याह के थोड़े ही दिन पीछे उनकी समधिन का देहांत हो गया। अब घर का वही लड़का बेमाथे का मालिक हुआ। बाप ने रुपया पैदा किया था, लेकिन एक तो इकलौता लड़का पिता के आदर दुलार ने दिमाग आसमान पर चढ़ा दिया था। इस कारण जो कुछ बाप छोड़ गए थे उससे उसका चलन कठिन हुआ। खाली खाना पहनना तो किसी तरह चल भी सकता था, लेकिन बेटा अपना विलास घटाता नहीं। यह सुना था, इधर का हाल नहीं जानता। इतना और मालूम हुआ कि उसकी कोई नौकरी लगी है या लगने वाली है। मुरलीधर भले आदमी है, बदछोड़ धनिकों में उनकी गिनती नहीं है, लेकिन मिजाज उनका कड़वा है और वह कड़वाहट इसलिए है कि उनका हाथ तंग हो चला है। इतनी बातें जानने लायक है, इसीलिए कह दिया। ऑफिस से बाहर आकर gerua baba ने यह मन में ठीक किया कि कैसे कौन सूद धरकर चलना चाहिए। इधर उधर खोज पूछ करके gerua baba ने पता किया कि मूलचंद फिशिंग रिक्वेस्टिंग कंपनी के यहाँ नौकरी करते हैं, लेकिन तलब कम है, काम नहीं चलता। इस कारण दूसरी अच्छी नौकरी की खोज में है। लाहौर में एक नातेदार अच्छे दर्जे पर है, उनके वसीले में उन्हें एक नौकरी मिलने वाली है, इसी से जल्द लाहौर जाने वाले हैं। अपने शहर में थोड़ी तलब से भी इसीलिए नौकरी कबूल की थी कि घर पर रहेंगे। दिन भर काम करके थके मांदे घर तो पहुंचेंगे, लेकिन जब संग के चूहेड़े और चिलबिल्लों के साथ उतने रुपए से निभा नहीं दिखा, तब बाहर जाने की सूझी। पहले यह भी समझा था कि धन कुबेर के यहाँ ब्याह हुआ है, वहां से भी कुछ मिला करेगा, लेकिन उधर तो आप ही हाथ तंग हो रहा था। इसी कारण सब ओर से निराश होकर नातेदार के जरिए पश्चिम जाने की तैयारी करने लगे।
पहनाव पोशाक से सोलह आने नई रोशनी के जेंटलमैन होकर एक महाशय तीसरे पहर को मूलचंद के दरवाजे पर पहुँचे। कोई है? कोई है? कहकर पुकारने पर भीतर से एक खिदमतगार हाथ का कारिक झाड़न में पोंछता हुआ बाहर आया। उससे पूछने लगे, बाबू है? नौकर बोला, जी नहीं, ऑफिस गए हैं। कब आएंगे? आते तो पाँच बजे है, लेकिन आज कुछ ठीक नहीं है। क्यों? ठीक क्यों नहीं? आज उधर से ही बाजार करने जाएंगे, बाहर जाने वाले हैं। बाहर जाने वाले हैं सो तो मालूम है, लेकिन इसीलिए हम आए हैं, उनसे भेंट करना बड़ा ज़रूरी है। कहाँ से आए हैं आप? आता तो हूँ यहीं से, बाजार कितनी देर में करेंगे क्या मालूम नहीं है? तुमको कह नहीं गए कि कोई आएगा? नहीं साहब, ये तो नहीं कह गए। ये क्या हुआ, इतनी जल्दी भूल गए? खैर जल्दी में है, लेकिन मुझको तो उनसे भेंट करनी ही होगी। तो आप आइए, बैठिए। हाँ यही ठीक है, कहकर वह महाशय भीतर गए। वहाँ बैठक में आसन देकर नौकर चला गया। अब तो वह महाशय बिजली की तेजी से अपना काम करने लगे। कमरे की सजावट, पैंदास के बाद वाले कालीन की कारीगरी, मखमली कौच की शोभा, दीवारों पर लटकती हुई तस्वीरों की सुंदरता, किसी ने उनको अपनी ओर नहीं फेरा। वह कुर्सी के पास वाले टेबल के पास जाकर खड़े हुए और जेब से स्क्रू ड्राइवर निकाल उसके पेंदे का ताला खोल डाला। जब दराज बाहर खींचा तब उसके भीतर की सब चीज़ें सामने आई। सोने का एक ठोस पछुआ मिला जिसके मुंह बाघ के थे और हर मुंह पर असल नीलम की आंखें लगी थी। एक चंद्रहार देखा जिसके बीच का चंद्रमा मानो निकल जाने से जगह खाली हो गई थी, लेकिन आसपास और बहुत से हीरे मोती नीलम पुखराज करीने से जड़े थे। देखने पर वह महाशय मन में कहने लगे, फेहरिस्त में जो बयान जेवरों में दिए गए हैं वे इन्हीं के ज़रूर है। जब इसी का उखाड़ा हुआ फेंकने की कोठरी में मिला है तब क्या यही समझे कि वह भी इसमें शामिल है? लेकिन मुरलीधर तो कहते हैं फेंकने के किसी काम में अभी कुछ पकड़ नहीं मिली है। इसके सिवाय प्यारी बाई का भी फेंकने पर बड़ा विश्वास है। जान पड़ता है कि बड़ी खबरदारी से इसके गहने चुराए और नीचे फेंक दिए। मूलचंद उनको लेकर चलता बना। फेंकने के हाथ में घाव है, वह बॉक्स खोलने में ही लगा जान पड़ता है। ऐसा नहीं हो सकता कि बाहर का चोर इस तरह बंद मकान में आकर चोरी करेगा। घर में फव्वारे के ऊपर से गए बिना और कोई उपाय ऊपर चढ़ने का नहीं है। खैर है चाहे जो हो, कुछ तो पता चला। गहना जहाँ का तहाँ ही रहना ठीक है और गहने कहीं बेचने या बंधक देने का सुविधा तो है ही नहीं। मैं सब सुनार और सर्राफों को खबरदार कर चुका हूँ। बंधक माल रखने वालों से बंदोबस्त कर ही दिया है। इसको यहाँ से हटाने में ठीक नहीं है, वो खबरदार हो जाएगा। यह ये बतलाना दरकार नहीं होगा कि यह महाशय जो मूलचंद के बैठक में है खुद gerua baba जासूसी है। उन्होंने यही सब सोच विचार कर जहाँ का माल तहाँ रहने दिया और टेबल का दराज जो का त्यों बंद करके स्क्रू चढ़ाकर बाहर आए। नौकर से कहा, देरी तो बहुत हुई यार, अभी आए नहीं?
नौकर बोला, हाँ ये तो कह ही दिया था कि कुछ ठीक नहीं, कब आएंगे। अच्छा मैं जाता हूँ, एक चिट्ठी टेबल पर लिखकर रख दी है, उनसे कह देना एक ज़रूरी काम के वास्ते है, चिट्ठी दे गए हैं, होगा तो लौटती बैर में मिलता जाऊंगा, तब तक तो वो आ ही जाएंगे। यही कहकर वो देवता वहां से चल दिए। gerua baba जब वहां से लौट गए तब थोड़ी देर पीछे मूलचंद अपने घर आए। नौकर ने कहा, एक बाबू आपसे भेंट करने आए थे, कहते थे बड़ा ज़रूरी काम है, आप पछा जाने वाले हैं, इसी से आपसे मिलने आए हैं। मूलचंद ने पूछा, नाम क्या था? नाम तो नहीं बताया गए और हम भी पूछना भूल गए। अचकचाकर मूलचंद ने कहा, अरे कौन आदमी था, कुछ पता तो चले, हमारे पछा जाने से उसका या किसी का कौन मतलब है, मुझे तो कुछ याद नहीं आता। अच्छा, फिर लौटती बेर भेंट करते जाएंगे, कह गए हैं और एक चिट्ठी भी लिखकर टेबल पर रख गए हैं। तो भीतर भी आए थे, कितनी देर रहे, तू कहाँ रहा? बड़ी पहर तक बैठक में आपकी राह देखते रहे, हम तो बैठा के काम को चले गए थे। नौकर की पिछली बात सुनकर मूलचंद मन में डरे और उसको डांट कर बोले, अरे तू कैसा है मैं खैरे, जिसको जानता उनता नहीं उसको घर में बिठाकर कहाँ चला गया था? चाहता तो सब मूस ले जाता ना, जब घर में बिठाया तब काहे नहीं बैठा रहा, चला क्यों गया रे बेहुदा कहीं का। अब मालिक की डांट पर नौकर की बोलती बंद हो गई। उसने अपना अपराध समझा और कई दिन पहले पड़ोस के एक मकान से भी कोई बेजान पहचान का आदमी मालिक के सुने में आकर पहचान वाला बना और मालिक का नाम लेकर कुछ चीजें लेकर चंपत हो गया। सो याद करके पछताने लगा, अगर वह भी वैसा ही चोर हो और मालिक का कुछ माल लेकर चला गया हो तब उसकी क्या गति होगी। यही सोचकर नौकर को बड़ी चिंता हुई। उसने सोचा कि चाहे कुछ चीज़ किसी तरह चोरी की हो जाए, उसी पर कलंक लगेगा। ठीक मजा मारे गाजी, धक्का खाए डफाली का मामला हुआ। अब नौकर अपना अपराध मानकर हाथ जोड़कर मालिक के सामने खड़ा हुआ। उसका भाव देखकर मूलचंद को भी पड़ोस की चोरी वाली बात याद आ गई। झट जाकर उन्होंने टेबल खोला और देखा तो सब माल जहाँ का तहाँ जैसे का तैसा रखा था। अब मूलचंद का चित्त ठिकाने आया, क्योंकि पहले ये जानकर बहुत डरे थे कि कोई चोर पता पाकर सब माल हाथ धरने आया था, लेकिन जब सब ठीक ठिकाने पाया तब बड़ी तसल्ली हुई। अब इतनी चिंता रह गई कि कौन उनसे भेंट करने आया था, उसका कुछ पता नहीं लगा। अब नौकर ने वही चिट्ठी लिख दिखा दी। उसे देखते ही वो लिखावट देखकर बड़े चकराए, जरूर कोई ससुराल का आदमी आया था, लेकिन नौकर ऐसा नासमझ है कि उसका नाम पता तक नहीं पूछ लिया। अब चिट्ठी खोलकर पढ़ने पर मूलचंद के मन में बड़ी घृणा हुई। भीतर जो बातें लिखी थी उनसे उसके मन में क्रोध और दुख दोनों हुआ।
सब मैं समझ गई हूँ, बगीचे से जाते देखा है। क्या खूब, हमको गहना दिखाने के बाद ही सर्वनाश हो गया। इसका क्या मतलब? मुझे दिखाने से ही दुख हुआ या क्या बात है? मेरे देखने ही की वजह से चोरी हो गया है, ऐसा समझती है क्या? हम ही पर संदेह है क्या? उफ, स्त्री के ऐसे कोमल हृदय में ऐसी घृणा का विचार भी हो सकता है? ये बड़े अफसोस की बात है। मन में बड़ा डर हुआ। क्यों मेरी विपद और मेरे अपमान के कारण का डर होता है, इसका भी पता नहीं क्या अर्थ है। जो कुछ लिखना था साफ खोल कर क्यों नहीं लिखा? एक बार चलकर सब हाल जानना चाहिए, क्या बात है। लेकिन अगर सचमुच उसके मन में ऐसा विश्वास हुआ है तब तो हरगिज जाना ठीक नहीं है। ऐसा छोटा ख्याल जिनका है, जिनके मन इतने ऊंचे हैं, जिनके भीतर इतनी नीचता आ सकती है, उनसे मिलना और भेंट करना ठीक नहीं। हाँ, शादी किया है तो उसे हटा देना तो नहीं होगा, और अभी तो भरोसा ही नहीं कि उसके मन में ऐसी भावना आ सकती है। अगर किसी तरह बने तो छिपकर भेंट करना ही और सब भेद लेना चाहिए। जाना है तो क्या जाने से एक बार पहले भेंट करना ठीक होगा? लेकिन चिट्ठी ऐसी है कि जाने का मन नहीं करता। यहाँ सब हाँ नहीं और आगा पीछा विचार कर मूलचंद ने अंत को एक बार ससुराल जाना ही ठीक ठहराया। जब वह ससुराल पहुंचकर इधर उधर चुपचाप टहलने लगा और मन में इस बात की चिंता करने लगा कि कैसे स्त्री से चुपके मिले, तो देखते क्या है कि फाटक के पास फेंकनी खड़ी है। उन्होंने अटकल किया कि उनकी प्यारी नहीं उनकी टो में उसे भेजा है। मूलचंद ने उसे पुकारा। वो बोली, अरे आप है? हाँ, फेंकनी तोरी बबुई तो अच्छी तरह से है, हमको चिट्ठी लिखी थी, उनको डर काहे हुआ? फेंकनी को चुप देखकर फिर बोले, देख अपनी बबुई से बोल देना हम कल पश्चिम जाएंगे। अब इस घर में जाकर उनसे भेंट करने का मन नहीं करता। अगर वह हमको कुछ समाचार देना चाहे तो घर पर बहन से पता पूछवा कर लिखे और कह देना अपने गहने वगैरह इतनी गफलत से न रखे, कीमती चीज़ें यूं ही पड़ी रहने से खराब हो जाती है। यह ले जाओ अपनी बबुई को दे देना। यही कहकर उन्होंने अपनी जेब से एक हार निकाल कर दिया। रात की चांदनी में वो चमचमा उठा। फेंकनी उसे देखते ही चौंक उठी और जोर से चिल्लाकर वहां से भागी। मूलचंद उसका ढंग देखकर बड़े चकित हुए और बार बार उसे पुकारने और कहने लगे। मूलचंद उसका ढंग देखकर बड़े चकित हुए और बार बार उसे पुकारने लगे और कहने लगे, अरे क्या हुआ फेंकनी, ले जा अपनी बबुई को दे देना, भागती क्यों है, पागल हो गई है क्या? इतने में एक आदमी ने आकर मूलचंद से कहा, कहिए जनाब, हवास में है या कुछ नशा चढ़ गया है, पागल तो नहीं हो ना हुए? अब मूलचंद ने पीछे देखा तो एक विकटाकार आदमी हाथ में भुजाली लिए उनकी छाती पर चलाने के लिए तैयार है। वह कब आया, किधर से आया, सो मूलचंद ने नहीं देखा, न उसके आने की आहट ही मिली। बात यह कि पंजे के बल बड़ी ही सावधानी से पीछे होकर आया था। अब वो दांत पीस कर बोला, कहिए आप पागल तो नहीं ना हुए? मूलचंद, अरे तेरा यहाँ क्या काम है रे बेईमान? अरे धीरे, कोई सुन लेगा।
सुनेगा तो सुने ना, मैं तो सुनाना ही चाहता हूँ, तू दूर हो, सामने से चला जा। खबरदार खबरदार। अब उस विकट आदमी का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। बोला, देखिए, हमको जल्दी जाना है। तो बोलता क्यों नहीं? बोल, जल्दी बोल, जो कहना हो सो कह के चला जा, जल्दी से। बात यह कि मूलचंद डरपोक आदमी नहीं थे। उस दुष्ट के डराने से कुछ नहीं डरे, न एक पग भी पीछे हटे, लेकिन वह आदमी उनके इतना पास आ गया था कि उनको और तरह से खबरदार होने का अवसर नहीं था। वह आदमी बोला, मैं तो यही कहता था साहब कि आप पागलपना मत कीजिए, ऐसी कीमती चीज कपड़े में लपेटकर इस तरह खुले तौर से नहीं लाना चाहिए। नहीं चाहिए तो बला से, मुझे जो काम है सो किया है, तू अपना काम देख, तुझे इससे क्या मतलब है? आप मेरी बात नहीं समझते। मैं कहता हूँ कि ये हार मुझे देकर आप जहाँ चाहिए खुशी से चाहिए, इसकी मुझे ज़रूरत है। वहाँ तेरा सिर पहले काट लूँगा, तब कहीं जाऊँगा रे पाजी। बस अब देर नहीं सही जाती। मैं एक दो गिनता हूँ, जब पाँच कहूँगा और आप इसे मुझे नहीं दे चुकेंगे तो ये छुरी आपके पेट में पैठ गई होगी। अरे बदमाश कहीं का, इतना लुचई तो करेगा, इतना साहस है तेरा। अब वह दुष्ट गिनने लगा, एक दो तीन। उसके मुंह से अभी चार नहीं निकला था कि मूलचंद ने तेजी से उसके हाथ की छुरी का फल उलट दिया और जोर से दाब कर चाहते थे कि उसकी देह में भोंक दे, लेकिन वह था बड़ा मजबूत। मूलचंद जो चाहते थे सो नहीं बना। उसने जोर से कसा और उलट कर उनकी देह में कड़ाया। वो घाव खाकर गिर पड़े। झट वह गुंडा हार लेकर वहां से चलता हुआ। उधर जासूस gerua baba मूलचंद के मकान से चलकर अपना इरादा पक्का कर चुके कि जो चिट्ठी मूलचंद के टेबल पर रखाए थे उसे पढ़कर वह क्या करता है, ये देखने की बड़ी ज़रूरत है। इसी ताक में आसपास टहलते रहे। कहने की चोरी घर के भेदी से घर ही के आदमियों का काम हो सकता है, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि असल बात जासूस के ध्यान से अभी दूर हो। पहली बात विचारने को यह है कि मोहल्ले के लोगों से मूलचंद के चाल चलन का पता लेकर उस पर सोलह आना विश्वास कर लेना अथवा उस पर कार्रवाई करना ठीक नहीं होगा, क्योंकि सब लोग समान नहीं होते। किसी से उनकी भीतरी मिताई होगी, किसी से उनकी पट्टी नहीं होगी। जिनसे बनती होगी वे तो उनकी बड़ाई और गुणों के पुल बांधेंगे, और जिनसे नहीं बनती होगी वे उनकी निंदा करेंगे, क्योंकि पराई निंदा ऐसे दुष्टों के लिए मीठी खुराक है। ये लोग सरसों को पहाड़ ही बनाकर सुनाने वालों के सामने पेश करके रह जाते हैं। खैर, लेकिन बिना जड़ की बातें भी गढ़कर किसी के ऊपर दाग देने की कोशिश में पीछे पांव नहीं रखते। और जब ये लोग ये देखते हैं कि किसी अजनबी से बात करने का अवसर है, तब तो असल बात से छुआछूत भी नहीं होने देते। कानून की पाबंदी करके फॉर्म भरना और सीधे साधे अफसरों के आगे कारगुजार बन जाना दूसरी बात है, लेकिन असल बात को शत्रु मित्र आदि के जंजाल से बाहर निकालना और बात है।
जासूस को जब से घटना का हाल कहकर काम सौंपा गया है, तब से कई बार मूलचंद का पीछा करके उन्होंने देखा है कि संदेह का सूत हाथ नहीं लगता। एक बार उनके मन में संदेह आया था कि यह आदमी बड़ा गहरा है, इसी कारण ऊपर से भीतरी भेद नहीं मिलता। या ऐसा भी हो सकता है कि हाथ तंग होने से ऐसा काम किया हो, क्योंकि दरिद्र दोषेन करोति पापम, लेकिन ऐसा होने की जगह बहुत ही कम है, क्योंकि जिस ढंग से मूलचंद काम चला रहे हैं उससे वह ना समझे नहीं जान पड़ते, लेकिन आदमी बड़े खबरदार और चौकस जान पड़ते हैं। बहुत हिसाबी नहीं है तो भी जहाँ तक पता चलता है बहुत देना भी नहीं है। ऐसे आदमी को चोर समझना बुद्धिमान आदमी का काम नहीं है। इसके सिवाय जिस ऊंची चार दीवारी से गहने चोरी गए थे, उसके देखते बाहर से चोर का आना और माल ले जाना बिल्कुल अनहोनी घटना है। लेकिन घर के भेड़ों से कहा क्या नहीं होता। फिर गहनों का बॉक्स हाथ में आते ही खोला गया है। इससे जान पड़ता है कि चोर भीतर आया था। ये क्या फेंकने की मदद से हुआ या यह भी एक चोरनी ही है, दाई बनकर भीतर इसी के लिए घुसी है? मूलचंद का चाल चलन ठीक समझ लेने पर इन बातों का अच्छी तरह निर्णय करना होगा। ये जासूस gerua baba के मन में पक्का कर लिया, क्योंकि उन्होंने समझ लिया कि इन बातों का असल भेद जाने बिना उस चोरी की जांच में जाना बे-, मेहनत बेकार है। यह सब विचार कर जासूस ने फिर आप ही आप कहा, चाहे जो हो, चिट्ठी पाने पर ऐसा अब नहीं हो सकता कि मूलचंद अपनी प्यारी से बिना मिले ही विदेश चले जाए। नौकर की जबानी तो मालूम हुआ कि कल ही वह रवाना होने वाले हैं, तब आज ही वह ससुराल की गैल दौड़ेंगे। यह बनी बात है। इतने में जासूस देखते हैं तो मूलचंद बड़ी तेजी से नागिनी मोहल्ले को चले जा रहे हैं। रात का समय होने से पास आकर देखते हैं तो चेहरे पर चिंता की गहरी छाप है। झट gerua baba भी थोड़ी देर थोड़ी दूरी पर उसका पीछा करने लगे। जब मूलचंद ससुराल पहुंचकर फेंकने से फाटक पर बातें कर रहे थे, तब थोड़ी दूर पर gerua baba भी छिपे थे, लेकिन इतनी दूर पर थे कि दोनों की बातें नहीं सुन सकते थे। उनका भाव देखकर फेंकनी पर gerua baba ने संदेह किया, लेकिन बातें जब तक नहीं सुने तब तक असल मामला कहाँ समझ सकते थे। जब फेंकनी वहां से भागी वो और वह बदमाश छुरा लिए उन पर चढ़ दौड़ा, तब उन्होंने सब देखा था। लेकिन जब तक वह अपनी जगह से आए तब तक वह गुंडा मूलचंद को घायल करके चलता बना। gerua baba ने पास पहुंचकर देखा तो मूलचंद धरती पर गिरे पड़े हैं। चोट गहरी लगी है, खून जारी है, कमजोरी बहुत है, एकदम बेहोश नहीं किंतु उठ नहीं सकते, जख्म बड़ा है। gerua baba ने पूछा, क्यों साहब, चोट बहुत तो नहीं लगी है ना? देखिए मैं तो देख नहीं सकता, यही मारा है हत्यारे ने, यह कहकर अपना कंधा दिखाया। gerua baba कहने लगे, क्या कहे चांडाल ने जब छुरा ताना तब मैंने देखा था, लेकिन यहाँ आते आते वार करके चला गया। मूलचंद बोले, वो बदमाश गया किधर? वो भाग गया, यहाँ है थोड़े। अच्छा मैं पकड़ू, आप उठेंगे?
जो ही gerua baba ने इतना कहा कि मूलचंद के न जाने कहा हाथ पड़ा, वे चिल्ला उठे। फिर धीरे धीरे खड़े होकर कपड़ा टटोलने लगे। देखा तो हार नहीं है। पहले जासूस ने समझा कि जख्म की तकलीफ से ही मूलचंद चिल्ला रहे हैं। कहने लगे, आप घबराइए नहीं, इस पाजी का पता लगाकर हम पकड़ेंगे जरूर। ऐसे चांडाल को सब काम छोड़कर पकड़ना होगा। हाँ जरूर इस हत्यारे को पकड़िए। हाँ मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, उसकी करनी का फल जरूर देना होगा। ऐसा करना चाहिए कि जरूर वह इस पाप का दंड पावे। क्या कहो, मेरी ऐसी चीज वह ले गया है कि जिसको मैं जीते जी छोड़ना नहीं चाहता था। उस चांडाल के लिए आप जो कहिए मैं करने को तैयार हूँ। क्या चीज़ है साहब, ये बतलाने में कुछ हरज है? नहीं, हरज नहीं है, लेकिन ऐसा करना होगा कि इससे वो माल लेना होगा। हाँ हाँ ज़रूर, पहले उसको गिरफ्तार करना होगा, फिर पीछे जो जो करना होगा किया जाएगा। इस घड़ी सबसे पहला काम है आपके घाव की मरहम पट्टी। अभी मूलचंद के कंधे से खून बह रहा था। जासूस ने कहा, आपका घर यहाँ से कितनी दूर है? मैं चाहता हूँ कि कंधे पर चढ़ाकर आपको ले चलूँ। मूलचंद बोले, घर तो मेरा बहुत दूर नहीं है, रास्ते में गाड़ी मिल जाए तो ठीक है, कमजोरी बहुत है, मैं चल नहीं सकूंगा। मैं नहीं चाहता कि आप पैदल चले, आपको कमजोरी बहुत है, चलने से फिर आपको बेहोशी आएगी। आपके मेरे कंधे पर चढ़ लीजिए, रास्ते में जहाँ गाड़ी मिलेगी वहीं उतर जाइएगा। नहीं साहब, बेहतर है आप एक गाड़ी लाइए, क्योंकि कंधे पर वहां तक पहुंचना नहीं हो सकता, न मैं पैदल ही चल सकता हूँ। इस कारण चाहे देर हो, लेकिन आप तकलीफ करके गाड़ी यहाँ ले आए तो बेहतर होगा। gerua baba पंद्रह मिनट में गाड़ी लेकर आए। उनको सवार कराकर उनके घर पहुंचाया। नौकर को पास वाले डॉक्टर के यहाँ भेजा। वह गुडमैन कंपनी के यहाँ से एक डॉक्टर ले आया। डॉक्टर ने देखा कि घाव गले के पास है, लेकिन उतना संगीन नहीं है। बोरिक लोशन से धोकर आइडोफॉर्म छिड़का और बोरिक कॉटन से पट्टी बांध दी। साथ ही एक शीशी में स्पिरिट अमोनिया आरामेट सिरप सिरपट्टी फोलियम कंपाउंड मेक सल्फर मात्रा में देकर आठ खुराक बना दिया और कहा, दिन में दो बार पिया करो और पट्टी सवेरे शाम बदल जाया करे। घर में रहे, बहुत हिले डुले नहीं। यही सब कर धर कर डॉक्टर चले गए। जासूस अभी उनके पास ही थे। उन्होंने धीरे से पूछा, क्यों साहब, उस बदमाश को आप देखे तो पहचान सकते हैं? जरूर जरूर, उसको देखते ही मैं पहचान लूंगा। मुझे तो पंजाबी गुंडा मालूम हुआ। तो पुलिस में भी खबर दे देना तो अच्छा होगा। आपकी राय क्या है? हाँ, मैं इसके लिए जासूस भी लाऊंगा, लेकिन मैं पहले अच्छा हो लूँ तब, क्योंकि घर में कोई और आदमी नहीं है। मोहल्लेवासी को भी बुलाकर राय लूंगा। इस घड़ी रात बहुत गई है, इस समय कोई आएगा भी नहीं। अगर आप पुलिस में खबर देने की तकलीफ करते जाए तो बड़ी दया होगी।
पुलिस में क्या कोतवाली में रपट लिखाने को कहते हैं? हाँ, लेकिन कोतवाली वालों को तो घूस खाने के सिवाय और कुछ काम नहीं है। काम के नाम ठन ठन गोपाल है। बेहतर हो आप सीआईडी के ऑफिस में जाकर सुपरिटेंडेंट से इत्तला करें। सीआईडी का ऑफिस तो इस घड़ी बंद होगा। अच्छा, सवेरे सब काम छोड़कर हम पहले सीआईडी में रपट लिखा देंगे। अच्छा सुनिए, बंद होगा तो बेहतर है आप सेवा समिति में सीधे चले जाए। उनके यहाँ gerua baba का बड़ा नाम है, वही इस काम में हाथ डालेंगे तो ठीक होगा। गेरुआ, अच्छा मैं सेवा समिति में ही जाता हूँ, इधर ही से खबर देता जाऊंगा। उनका ऑफिस तो आठों पहर खुला रहता है, इसमें मेरी भी राय है। क्या कहे, आपको तो मेरे लिए बड़ी तकलीफ हुई। आप इतना मेरे लिए करेंगे इसका कुछ भी भरोसा नहीं था। भगवान ने बड़े भाग्य से आप ऐसे सज्जन को भेज दिया। आपका नाम मैं जानना चाहता हूँ, जिंदगी भर आपकी नेकी नहीं भूलेंगी। नहीं नहीं, ऐसी कुछ बात नहीं। आप पर जो उस घड़ी आफत आई थी कि छुरा लिए कसाई आपको हलाल करना चाहता था, वैसी दशा में पत्थर को भी आंसू आ जाएंगे। भला ऐसा आदमी कौन होगा जिससे आपका वह दुख देखा जाता। मैं अभी जाता हूँ, सेवा समिति में खबर करूंगा। यह बिल्कुल साधारण बात है मेरे लिए, और जो हुक्म हो मैं तैयार हूँ। अगर आपको कुछ हरज न हो तो मैं कल सवेरे देखने को आऊंगा। मूलचंद ने बड़ी नरमी से उपकार माना और हाथ जोड़कर निवेदन किया, आपकी नेकी से मैं कैसे उरुण होऊंगा। दुनिया में आप सरी के बिना मतलब के उपकारी है, तभी तो यह धरती थमी है, नहीं तो इस शहर में कौन किसको पूछता है। पूछता है तो खाली रुपए को, जिसके लिए एक देवता मेरी ये दुर्गति आपके देखते ही देखते कर गए हैं। अहोभाग्य जो इस संकट के समय आपके दर्शन मिले, लेकिन अब मैं नहीं चाहता कि मेरे लिए ही इतनी तकलीफ करे। हाँ, इधर से जब पधारिए तब दर्शन जरूर दीजिएगा। गेरुआ बोला, नहीं नहीं, आप तनिक भी संकोच न करें, न मन में कुछ दूसरा भाव लावे। मैं अच्छी तरह आपके पिता को जानता हूँ, उनके ऐसा परोपकारी इस शहर में कौन है। मुझे आपसे मिलने में बड़ी खुशी हुई है। नहीं साहब, मैं तो किसी लायक नहीं हूँ, न कभी किसी का उपकार किया। भगवान ने ऐसी गरीबी दी कि अपना ही पेट पालना कठिन हो रहा है। अपने को तो मैं संसार का एक भारी समझता हूँ। नहीं जाने बड़ों के किस पुण्य प्रताप से आप जैसे धर्मात्मा का इस अवसर पर दर्शन हो गए। आपको इतना कष्ट देने से मैं लज्जित हूँ। अब और तकलीफ देना नहीं चाहता, रात भी बहुत गई है। आप मेरे लिए कुछ भी चिंता और संकोच न करें, आराम कीजिए। मैं इधर ही से सेवा समिति में आपके नाम से निवेदन पत्र देता हूँ। आप किसी बात की फिक्र मत कीजिएगा। चोट आपकी इतनी गहरी है कि इस घड़ी आराम की दरकार है। चुपचाप बेखटके होकर सोइए, दिल में घबराहट वगैरह कुछ भी आने मत दीजिए। मैं जाता हूँ, कल सवेरे आऊँगा। इतना कहकर gerua baba वहां से चलते हुए। जब gerua baba अपने ऑफिस में पहुंचे, बारह बज चुका था। सुपरिटेंडेंट सामने बैठे सोच रहे थे। देखते ही बोले, कहिए बाबा जी, कुछ काम बना या नहीं? एक चिट्ठी पड़ी है, जान पड़ता है मुरलीधर के यहाँ से आई है।
काम तो बहुत कुछ रास्ते पर आ गया है, मूलचंद से खासी मित्राई हो गई है। उनको एक अच्छे जासूस की ज़रूरत है, वह gerua baba को चाहते हैं। उनका नाम और यश उन्होंने बहुत सुना है, पहचानते नहीं है, इसीलिए मुझे दूसरे ही रूप में जाना होगा। इतना कहकर gerua baba चिट्ठी पढ़ने लगे। लिखने वाली वही मुरलीधर की बहन नोखा बुढ़िया थी। उसने लिखा था, इस चोरी के मामले में आज रात को फेंकनी से बेजान पहचान के आदमी ने जो बातें की है वही लिखती हूँ। दोनों की बातचीत नीचे देती हूँ। उसने कहा, अरे आ गई लक्ष्मी। फेंकनी बोली, तुमने कहा था कि आएंगे, तब आती नहीं तो करती क्या? देखा, मैं अपनी बात तुम्हारे सामने कभी झूठी न पड़ने दूंगा। फेंकनी बोली, तो दे दो ना वह कागज़। अरे तो इतनी जल्दी काहे की पड़ी है? फेंकनी, लाए हो या नहीं? वो कागज़ मेरी जान के पीछे है, मैं उसको कहीं छोड़ता हूँ। फेंकनी, तब देते काहे नहीं? जब जून बेरा होगी तब ना। बाप रे बाप, अब जून बेरा कब होगी? तुमने कहा था कि प्यारी के घर में बगीचे से जाने को किस खिड़की से सुविधा होगा, सो मैंने बतला दिया और तुमने काम कर लिया। तुमने कहा था कि काम कर देने पर और कुछ करना नहीं पड़ेगा, न और कोई फरमाइश बाकी रहेगी। कागज़ चुपचाप दे दोगे। अब सब काम कर दिया, मेरी ओर से कुछ कसर नहीं है, तब तुम अपनी बात पूरी करने में क्यों कसर करते हो? तुमने जो गहने बतलाए थे उनमें से एक तो है ही नहीं। मैंने जो देखा था सो कहा था। दो हार कहा था ना? हाँ हाँ, लेकिन गब्दू तो वह एक नहीं लाया। कौन चीज़? अरे हार नहीं ले आया, हार। वह ऐसा बच्चा तो है नहीं कि फेंक आएगा। वैसी दामी चीज़ कुछ सुई तो है नहीं कि सरक पड़ेगी। इससे जान पड़ता है कि तुमने इस बार धोखा दिया है। वह गब्दुआ गधा नहीं है, उसी का काम है कि तुमको वहां के गारद से निकाला था। अब तो दादा हमारा नाकन दम आ गया, अब हमसे तुम लोगों का हर हुक्म नहीं सहा जाएगा। कागज दे दो हमारा। फेंकनी बोली, तो हमारा वो हार दे दो। हार वार मौका जानो। है बड़ी उस्ताद फेंकनी, कहीं छिपा रखा है तुमने। अरे हुलास बरम जाने, मैंने नहीं छिपाया है, मोरी दोनों आंख फूट जाए। ठीक कहती है, नहीं छिपाया है। अरे आग से दुनिया में बढ़कर कौन चीज़ है, उसको भी तो खा लिया। आप क्या चाहते हो भोकू? मैं किरिया कसम पर विश्वास नहीं करता फेंकनी, तुम तो जानती ही हो। वाह, तुम ही दुनिया में अर्की के बन के आए हो। यह सब जो काम किरिया कसम पर होता है सब झूठ है। झूठ हो चाहे जो हो, लेकिन मैं तो कसम पर विश्वास रत्ती भर भी नहीं करता, बल्कि जो कसम खाता है उसकी सब बातें झूठी ही समझता हूँ।
कैसे रे भोकवा? फेंकनी बोली। कैसे की बात ऐसी कि जो लोग कसम खाते हैं वह झूठी बात को सच कहकर बतलाने के वास्ते ही खाते हैं, नहीं तो जो सच कहता है उसको क्रिया खाने की कुछ जरूरत नहीं। चलो चलो ढेर हुआ, वो हमारा कागज दो भोकू, अब देर मत करो, कह देती हूँ। उस बेचान पहचान के आदमी ने कागज देने के बदले कुछ इशारे की सीटी बजाई और झट वहां से भागकर कहीं छिप गया। थोड़ी ही देर में मेरे भाई के दामाद मूलचंद वहां पहुंचे। अब फेंकनी से इनकी बात होने लगी, लेकिन थोड़ी देर पर फेंकनी चिल्लाकर वहां से भाग गई। क्या हुआ कुछ मालूम नहीं हुआ। मूलचंद भी फाटक से चला गया। यह सब देखकर मुझे मालूम होता है कि चोरों का एक दल है, मूलचंद उनका सरदार है, फेंकनी भी उसमें मिली हुई है। गब्दू और भोकू दो गुंडे मूलचंद के साथ है, जो उसी दल के अगिया बैताल है। जो मुझे मालूम हुआ सो आपको लिख दिया है। आप जो कुछ असल बात हो उसका पता आप लगा लीजिए। चिट्ठी पूरी पढ़ चुकने पर जासूस ने समझ लिया कि मूलचंद के हाथ से जो हार गुंडों ने छीन लिया है उसी की बात हो रही है। मूलचंद किसी के दल में नहीं है, न गब्दू और भोकू उनके साथी ही है। ऐसा होता तो वह भोकू मूलचंद का खून करने की कोशिश हरगिज न करता। यहाँ जासूस gerua baba को बड़ी चिंता हुई। पहले उन्होंने सुपरिटेंडेंट से यह सब हाल सुनकर यही समझा था कि साधारण चोरी का मामला है और उनको मेहनत करके चोर को पकड़ना होगा। सुपरिटेंडेंट ने भी यही समझकर अकेले उनको काम सौंपा था और मन में विचारा था कि ये तो gerua baba के लिए बाएं हाथ का खेल है, उनको इसमें और कुछ मदद या सहायक दरकार नहीं होगा। लेकिन जो जो gerua baba आगे बढ़ते गए त्यों त्यों मामला बड़ा गहरा, बड़ा पेचदार और बड़ा संगीन होता गया। सुपरिटेंडेंट साहब से उन्होंने कहा, ये मामला जैसा हम लोगों ने पहले समझा था साधारण चोरी का नहीं है, इसमें बड़े बड़े पेच है। जी हाँ, हमें भी ऐसा भरोसा नहीं था, समझा था कि साधारण मामला है। ये बात सही है कि चोरी बहुत कम की नहीं की गई है, तो भी मामला चोरी का ही है। लेकिन अब इतने दिन से आप इसी में उलझ रहे हैं, तब तो देखता हूँ कि बड़ा पेचदार मामला है। आप कुछ सहायता देने वाले चाहते हो तो खुशी से ले सकते हैं। नहीं साहब, सहायक अगर दरकार होगा तो मैं आपसे मांग लूँगा। मुझे असलियत निकालना है और जब आप कोई सहायक इसमें देंगे तो हमारे काम में खलल होगा, लाभ नहीं होगा। जब सहायक चाहिएगा मैं निवेदन करके किसी को चुन लूँगा। अच्छी बात है, आप अपना काम कीजिए। यही कहकर सुपरिटेंडेंट ने gerua baba को विदा किया। रात के तीन बज गए थे। मूलचंद के दरवाजे पर कई बार पुकारने पर दरवाज़ा खोलकर उनका नौकर बड़बड़ाता हुआ बाहर आकर बोला, कौन है? रात भर सोने नहीं पाया। जो ही आग लगी कि फिर किवाड़ बड़बड़ाने लगा। क्या काम है इतनी रात के जो चिल्ला कर कपार खाए जाते हो? अब तो पुकारने वाले ने कहा, अरे तुम्हारे मालिक के फॉर्म के वास्ते आए हैं, खबर दो।
वाह, बड़े काम वाले आए। मालिक को अभी डॉक्टर कह गए हैं सोने के वास्ते, हम हरगिज नहीं जगा सकते। ऐसी संगीन चोट लगी है कि जगाने से उनका बड़ा नुकसान होगा। अच्छी बात है, अगर जगाने से नुकसान होगा तो सोने दो, मैं उनका नुकसान नहीं चाहता, उनके भले के वास्ते आया हूँ। जाओ तुम भी सो रहो, मैं यही बैठता हूँ, सवेरे भेंट करूँगा। तो हम किवाड़ खोलकर तो नहीं छोड़ देंगे, आप बाहर उसी चौकी पर बैठिए, जब सवेरा होगा तब भेंट हो जाएगी। सवेरा नहीं, सवेरे का बाप हो तो भी उनको जगाना मत, खबरदार, जब आप ही जागे तब खबर देना। अजी आप ही न तब क्या हम उनको जगाने जाते हैं? जगाने को लाट साहब आवे तो भी हम नहीं जगा सकते, और कोई किस खेत की मूली है? जाओ तुम सो रहे हो, गुस्से में हो, मैं यही बाहर चौकी पर बैठता हूँ, तीन तो बज गया है, डेढ़ घंटे में सवेरा होता है। नौकर चुपचाप चला गया। वह आदमी वही बाहर की चौकी पर बैठा रहा। जब सवेरा हुआ, नौकर ने आकर किवाड़ खोले, देखा तो वह महाशय चौकी पर ही बैठे हुए हैं। हाथ में राम डंडा है, पाँव में सली मसाई जूता, सिर पर लखनवी सुई कार्ड की दुपलिया टोपी है, बदन चौड़ी मोहरी के पंजाबी कुर्ते से ढका है। धोती सादी किनारे की साफ सुथरी देखकर नौकर मन में लज्जित हुआ कि ऐसे भले आदमी को नाहक मैंने नींद में उतनी बात कही और भीतर न बिठाकर बाहर चौकी पर डाल दिया। फिर अभी जो उस दिन बिना जाने पहचाने को भीतर जाने दिया था, उस पर मालिक ने जो डांट डपट की थी वो याद आई। तब मन का पछतावा जाता रहा और पूछने लगा, आपका नाम क्या है, कहाँ से आए हैं? मालिक पूछते हैं। जवाब में उन्होंने कहा, कह दो मैं सेवा समिति से आया हूँ, gerua baba ने मुझे भेजा है, नाम है मेरा मेटूलाल। नौकर ने कहा, वाह, नाम भी पाया तो मेटूलाल, ऐसे साफ सुथरे और सुघड़ आदमी और नाम मेटूलाल, तब तो अच्छा हुआ जो रात के मैंने भीतर सोने नहीं दिया, क्योंकि सब कुछ आप मेट ही हो जाते हैं, तब इसको कहाँ याद रखते। क्या कहूँ, माँ बाप ने जो नाम दिया है उसी को न जिंदगी भर ढोना होगा। तुम्हारा नाम क्या है भैया? मेरा नाम पूछकर क्या कीजिएगा, जाता हूँ, मालिक से पहले आपकी खबर दिया हूँ। यही कह वह झट से भीतर गया, लेकिन फिर तुरंत लौटकर कहने लगा, क्या कहूँ साहब, मालिक की तो नींद लग गई है, थोड़ा बैठिए, जब उठेंगे तब बात कहूँगी। जो अभी कहते थे कि मेरा नाम पता पूछते हैं और फिर कहते हो नींद लगी है, ये कैसी बात? बात ऐसी कि जो ही कुनमुनाने लगे, मैंने कहा कि एक आदमी पहर रात के तड़के से आकर बैठे हैं। उन्होंने कहा क्या नाम है, कहाँ से आए हैं, तभी मैं पूछने के वास्ते आपके पास आया। जब लौट कर गया तब देखा तो फिर नींद लग गई है, इससे जगाया नहीं है। बैठिए, जल्दी तो नहीं है? जल्दी तो है, लेकिन उनको तकलीफ देकर मैं अपनी जल्दी का काम भी पूरा नहीं करना चाहता। और सच पूछो तो भाई, हमको उन्हीं के आराम से आराम होने की जल्दी है। अच्छा जाओ, तुम भी बैठो, बात करें, तब तक जागेगे ना। वह नौकर आकर पास ही बैठ गया। उन्होंने पूछा, कितने दिन से बाबू के यहाँ नौकरी करते हो भैया, तलब क्या है? तलब तो दस रुपया है, लेकिन खाली पेंशन है, काम वाम कुछ नहीं है, धोती धोना, नहलाना, कपड़े पहनाना बस। और कितने आदमी नौकर है ये तुम्हारे यहाँ?
आदमी तो है चार पांच, एक रसोई बनाने वाली मिसराइन है, एक सौदा सुलूफ के वास्ते कहार है, एक दरवाजे पर के वास्ते सिपाही है और एक जनाने में रहने वाली लौंडी है। गौ को घास लाने वाला, दूध धोने वाला और सानी पानी करने वाला एक ग्वाला है। तुम कितने दिन से नौकर हो? हमको तो अभी बरस पूरा नहीं हुआ, अब की दशहरे में साल पूरा होगा। इतने में भीतर से पुकार सुनकर नौकर दौड़ गया। बात बीच में ही टूट गई। मेटूलाल ने जो बात ढीली थी उसका मतलब भी पूरा नहीं हुआ। पहले जिस चिट्ठी की बात हम कह आए हैं, जिसे लिखकर सेवा समिति में भेजा था और सुपरिटेंडेंट अवधेश नारायण ने gerua baba को ऑफिस में पहुंचते ही दिखाया था, उस चिट्ठी को तो नोखा ने जब लिखकर एक लड़के के हाथ सेवा समिति में भिजवा दिया और आप सोने के लिए जाते समय मन में चिंता और दुख करने लगी कि भाई का इतना सर्वनाश हो गया जिससे मेरा निभा होता था, जिसकी छाया में मैंने जिंदगी के बाकी दिन काट ले जाने का भरोसा किया था, उसकी यह गति हुई, तब मेरा दिन दोपहर हो जाएगा। इस समय वो बालक लौट कर आया और चिट्ठी पहुंचा आने का समाचार कहकर विदा हुआ। नोखा को फिर चिंता चढ़ी, फिर अपनी दशा विचारने लगी कि इतने में किसी के रोने चिल्लाने की आवाज आई। फिर लोगों की दौड़ धूप और पाव का धपधप सुनाई देने लगा। नोखा भी घबराकर कमरे से बाहर आई। जिधर से आवाज आई थी उसी ओर चली। प्यारी के कमरे में पहुंचकर देखती है उनके बरामदे में सब पहुंचे हैं, मुरलीधर भीतर है, उनको घेर कर चारों ओर नौकर व लौंडी खड़े हैं। एक और प्यारी बेहोश पड़ी है, फेंकनी पास में बैठी उसे छेद कराने के लिए सेवा कर रही है। औरों को हटाकर जब नोखा भीतर गई तब दशा देखकर चौंक पड़ी। घर की सब चीजें तीतर भीतर पड़ी है, पलंग की मसहरी कट फट कर गिरी है। जान पड़ता है कि कमरे में कुछ लोगों ने आपस में बड़ी लड़ाई और धिंगा मस्ती की है। बेहोश होकर जो प्यारी गिरी है उसके उगरे हुए दोनों हाथ जख्मी हैं, सिर के बाल बिखर कर धरती पर लौट रहे हैं। उसके उज्जवल ललाट पर भी रक्त का गोल दाग पड़ा है और पास ही कमरे के फर्श पर भी वैसा ही दाग पड़ा है। फेंकनी मुट्ठी बांधे पास ही बैठी है, वह चेहरे से बहुत डरी दिखाई दे रही है। रह रहकर लंबी सांस लेती है और चिल्लाती है। मुरलीधर कुछ देर तक कमरे में खड़े अवाक होकर ये सब देखते हैं। अंत को बेटी की वह दुर्दशा देख जो मन में उद्वेग और व्याकुलता हुई, उसके कुछ ठीक होने पर हे भगवान, बुढ़ापे में ये भी होना था, कहा। अब सब लोग उनके दुख में हमदर्दी दिखाते हुए भीतर आए। चेहरे से जान पड़ा कि सब लोगों को हाल जानने की चिंता है। मुरलीधर ने लंबी सांस लेकर कहा, काहे बेटी, क्या हुआ? बोलो, बूढ़े पाप का मुंह देखो, बोलो बेटी। यही कहते हुए उन्होंने कन्या का सिर अपनी गोद में उठा लिया, लेकिन झट बहन नोखाई उनकी गोद से लेकर प्यारी का सिर अपनी जांघ पर रखकर बैठी। उसके बाद सन्नाटा रहा। नोखा ने प्यारी की नाड़ी पर हाथ रखा, देखा तो सूत की तरह कभी कभी अपना वेग जता देती है, आंखें खुली है लेकिन मुर्दे की तरह स्थिर और कांतिहीन नहीं है।
गंड देश मलिन और सूखे हुए नहीं है, दो एक जगह लाली भी है। नोखा ने सब देखकर वहां आई हुई स्त्रियों से कहा, मरी नहीं, अभी जान है, उठाकर पलंग पर रख देना ठीक होगा। अब वह उठाकर पलंग पर रखी गई। मुरलीधर उसके सिर के पास झुककर खड़े हुए कि होठ वगैरह हिले या आंखों की पलक गिरे उठे, लेकिन देर तक वे आंखें वैसी ही खुली रही। कुछ देर और बीतने पर आंखों में प्राण भाव आया और होठ कांप उठे, फिर धीरे धीरे हिलने लगे, पलकें भी चलायमान हुई। मुरलीधर और झुककर पास आए और कुछ सुनने के लिए वैसे ही झुके रहे। थोड़ी देर पर बहुत धीरे धीरे उन्होंने सुना, वह गया। कौन गया बेटी, किसको कहती हो? वही शैतान। यहाँ तो कोई शैतान वैतान नहीं है। नहीं है? सच कहते हैं बाबूजी। हाँ हाँ बेटी, मैं तुम्हारे पास खड़ा हूँ, तब तक यहाँ किसका डर है, तुम्हारे सब अपने तो है। अब प्यारी का चित्त मानो ठिकाने आया। अपने दोनों हाथ उठाकर उसने पिता का हाथ पकड़ लिया और फिर चुप हो गई। ऐसा जान पड़ा कि दो चार बातें ही कहकर वह थक गई है, इस कारण देर तक वह बहुत शांत रही। थोड़ी देर पर उसने आंखें खोलकर कमरे में चारों ओर देखा और अकबकाहट दिखाकर फिर रोकर बोली, जान बची, मेरे गहने कहाँ? कहती क्या हो बेटी, गहने कहाँ रखे हैं? अब फिर प्यारी दुखी हुई तो फिर शिथिल हो गई पड़ी। मुरलीधर ने कहा, जरा पानी तो लाना, ललाट से लहू अभी तक बह रहा है। इतना सुनते ही आदमी दौड़ पड़े। इधर नोखा बगल वाले कमरे में गई और एक चिट्ठी सेवा समिति को लिखकर द्वारपाल के हाथ देती हुई बोली, जल्दी जा, कहीं रास्ते में जरा भी न ठहरना। उसके चले जाने पर मुरलीधर ने कहा, बड़ी आफत की बात है, पुलिस में खबर देना चाहिए। नोखा ने कहा, न न, थाना पुलिस का नाम नहीं। मुरलीधर ने कहा, क्यों, खबर देने में क्या हर्ज है, कहीं कुछ असल बात का पता नहीं लगता, लड़की बेहोश पड़ी है, कुछ बतला नहीं सकती। मैं तो समझता हूँ कोई चांडाल मेरी प्यारी की जान लेने आया था, जरूर पुलिस में इत्तला देकर उस हत्यारे को पकड़वाना चाहिए। अभी पुलिस का कुछ काम नहीं, नोखा बोली। अच्छी बात है बहन, तुमने बहुत अच्छा किया। इस आफत में मेरा तो चित्त ठिकाने नहीं है, मैं समझ ही नहीं सकता कि क्या करना चाहिए। कई बार जब संकट पड़ा है तुमने बड़े ही समझदारी का काम किया है। अच्छा, अब जरा प्यारी को देख लो तो इसका जख्म कैसा है, बहुत संघातिक तो नहीं है? अब नोखा ने प्यारी के पास जाकर उसको अच्छी तरह देखा और पानी से बहते हुए खून को धोकर जख्म साफ कर दिए। जहाँ कपड़ा बांधने लायक था वहाँ कपड़े बड़ी सावधानी से बांध दिए। फेंकनी ने इस अवसर पर बड़ा काम किया। नोखा ने अच्छी तरह सब देखभाल और अपनी जांच पूरी करके भाई से कहा, संघातिक नहीं है, कैसे यह सब हुआ, तुम कुछ समझती हो बहन? नोखा बोली, अभी जब तक यह आप नहीं उठती तब तक की सब बातें खाली अटकल होगी, लेकिन प्यारी ने जो धीरे से कहा था कि गहने क्या हुए, उसका मतलब कुछ समझे हो? न बहन, वह मैंने सुना तो, लेकिन कारण समझ में नहीं आया कि क्या बात है।
बात ऐसी वैसी नहीं, बहुत संगीन है। फिर ये दुनिया बड़ी टेढ़ी जगह है, बहुत संभल कर चलना होगा। पुलिस में ऐसे मामले देने से बदनामी होती है। जहाँ तक हो इसमें छिपे छिपे काम करना होगा और असल बात जानना, असल अपराधी का पता लगाकर उसको दंड दिलाना, यह तो हम लोगों का असल कर्तव्य ही है। लेकिन सब काम जरा समझ बूझ कर करना ठीक होगा। सेवा समिति प्रजा की ओर से होने पर भी उसके काम ऐसे है कि सरकार भी खुश है, और स, फिर सरकार भी खुश क्यों ना हो। बिना तलब तनख्वाह के जो लोग काम कर रहे हैं और काम अच्छा कर रहे हैं, उन पर सरकार को ज़रूर खुश होना चाहिए। सरकार तो प्रजा ही का काम उचित रूप पर होने के लिए इतना खर्च करती है, लेकिन इतने पर भी जब काम वैसा नहीं होता तब इसमें काम करने वालों की भूल है। सरकार क्या करेगी? वो तो काम करने के वास्ते दाम देती है और लेकर जो नमक हरामी करते हैं और प्रजा का काम नहीं करते, वे ही अपराधी है। ये लोग इसी देश के आदमी हैं। सरकार को जहाँ तक करना है वह करती है, लेकिन इस देश के आदमी ही जब यहाँ की प्रजा को सताकर अपने भेंट भरते हैं और यही अपना कर्तव्य समझते हैं, तब इसका कौन उपाय है? उसके लिए प्रजापालक सरकार का खुश न होना ही अचरज की बात है। यही सब विचार कर सेवा समिति की नेकनामी के भरोसे पर हमने वही खबर दी है। देखिए, वहां से कोई आदमी आ जाए और तब तक प्यारी को भी होश आ जाएगा, तब सब भेद खुल जाएगा। जब नौकर नोखा की चिट्ठी लिए हुए सेवा समिति के दरवाजे पर पहुंचा, तब सब लोग चले गए थे। सुपरिटेंडेंट अवधेश नारायण बाहरी बरांडे में टहल रहे थे। सर झुका हुआ था, मन ही मन कुछ चिंता कर रहे थे। जब वह आदमी पहुंचा तब उनकी चिंता का सोता रुक गया। उसको खड़ा देखकर पूछा, कौन है? मैं बाबू मुरलीधर के मकान से आया हूँ, gerua baba को खोजता हूँ। वो तो बाहर गए हैं, उनके वास्ते एक चिट्ठी लाया हूँ। सुपरिटेंडेंट ने पूछा, अच्छा चिट्ठी दे दो, जब वह आएंगे उनको दे देंगे। नहीं, सुपरिटेंडेंट साहब को देने का हुक्म है, दूसरे को नहीं दे सकते। मैं ही हूँ सुपरिटेंडेंट, लाओ चिट्ठी। बहुत अच्छा, कहकर उसने प्रणाम किया और चिट्ठी देकर अलग खड़ा हो गया। सुपरिटेंडेंट ने वह चिट्ठी खोलकर रोशनी में पढ़ी। उसमें यो लिखा था, बाबा जी आप तुरंत आइए, प्यारी को कोई अधमरा करके उसके कमरे में छोड़ गया है, वो बेहोशी में पड़ी है, आपने आने में आप आने में देर मत कीजिए। नोखा। पढ़कर उन्होंने कहा, अच्छा तुम जाओ, मैं gerua baba को जल्दी भेजता हूँ। जब वह प्रणाम करके चला गया तब सुपरिटेंडेंट ने अपने नए बालदूत को बुलाया। यह अभी थोड़े दिनों से सेवा समिति में आया था। लड़का नौ या दस वर्ष का होगा, लेकिन चतुराई, तेजी और मुस्तैदी देखकर सुपरिटेंडेंट ने उसे अपना खास बालदूत बनाकर रखा था। गुप्त संवाद कहीं भेजने की जल्दी और जरूरत होती थी तब उसको बुलाकर सौंपते थे। उस जरूरी चिट्ठी को लिफाफे में डालकर उन्होंने नए लिफाफे में बंद किया और ऊपर मेटूलाल का नाम लिखकर बालक के हाथ पर रखा और मूलचंद के यहाँ ले जाकर gerua baba को देने का हुक्म दिया। यह भी समझा दिया कि बड़ी खबरदारी से देना, जिसमें कोई ताड़ न सके। लड़के ने कहा, बहुत अच्छा। लिफाफा हाथ में लिया और अपना खाकी कुर्ता पहना, उसने डाक के बॉय मैसेंजर को इधर आते जाते देखकर उन्हीं के जैसा कुर्ता और दुरंगी मुरेठा सुपरिटेंडेंट से हट करके बनवाया था। बात यह कि सुपरिटेंडेंट महाशय उसका बड़ा आदर करते थे। उसको होनहार देखकर अपने लड़के के समान प्यार से पालने लगे थे। जिस चीज़ के लिए मचलता था उसको वो चीज़ देते थे। बॉय मैसेंजर के जैसा कुर्ता और मुरेठा भी उसको बनवा दिया था। उसके वास्ते बढ़िया कमीज और किनारीदार काला फीता पहाड़ की धोती भी खरीद दी थी। मारवाड़ी पगड़ी भी बनवा दी थी। बालक सबका सेट बनाकर कायदे से अलग अलग रखता था। जब जैसी मौज आवे तब तैसा वेश बनाकर रहता था या शहर में जाता था। उस घड़ी सुपरिटेंडेंट का हुक्म सुनकर उसके मन में बॉय मैसेंजर बनने की सूझ गई थी। बस हाथ में रसीद वही और लिफाफा लेकर बाइसिकल पर सवार हो गया और मूलचंद के दरवाजे पर पहुंचा तो देखा खिदमतगार बैठा लैंप साफ कर रहा है और दरवाजे तिपाई पर बैठा हुक्का गुड़गुड़ा रहा है। उसने लैंप साफ करने वाले को पास बुलाकर पूछा, यहाँ कोई मेटू बाबू आए हैं? नाम तो नहीं मालूम, लेकिन एक मेहमान आए हैं। क्यों, क्या काम है बच्चा? अच्छा, जरा लैंप रख दो और जाओ बाबू से कहो उनसे भेंट करने को एक आदमी आया है। वाह जी, तुम हो तो छोटे लेकिन बातें बड़ों की सी करते हो। तुम जाओ जल्दी, इस घड़ी छोटे बड़े को पहचान मत करो, पहले सरकारी काम करो, पीछे बात। तुम क्या कोई सरकारी काम करने आए हो? हाँ हाँ, तुम इसको नहीं समझोगे, जल्दी जाओ, उनको खबर दो। लैम्प साफ करने वाला उठकर भीतर गया और थोड़ी देर में मेटूलाल आ पहुंचे। सामने ही तार का हरकारा देखकर उन्होंने उसकी रसीद बही में सही की और तार लेकर खोला। भीतर का लिफाफा देखकर कुछ चौंके, लेकिन वो भाव बड़ी सावधानी से भीतर ही दबाकर बोले, अच्छा जाओ। वो बालक नमस्ते कहकर चलता हुआ। उसकी चलन और उसका चेहरा देखकर मेटूलाल मन में कहने लगे, लड़का जैसा सुशील है वैसा ही चतुर है, रूप भी भगवान ने अच्छा दिया है। उसका चेहरा किस आदमी से मिलता है याद नहीं आता। थोड़ी देर में आप ही आप उन्होंने कहा, हाँ, मुरलीधर से इसका चेहरा बहुत मिलता है, ठीक जैसे उनका ट्रू एडिशन हो, जैसे कोई बहुत बड़ा फोटो सामने रखकर उसको नगीने में लगाने के लिए छोटी कॉपी उतारी जाए। मालिक को खबर दो कि बड़ी रात से आकर कोई बैठा है, आप सोते रहे, इसी से भीतर नहीं आने दिया। यह सुनकर तब वह उस पर बिगड़े और बोले कि क्यों खबर नहीं दी तुमने और भीतर नहीं आने दिया क्यों? भीतर आने देने का फल तो पड़ोस में मिल ही गया है, इसी डर के मारे भीतर आने देने की हिम्मत नहीं हुई। तुमने अच्छा नहीं किया, मैं समझता हूँ यह वही महाशय है जिनको मैंने बुलाया था, जरूर ये gerua baba होंगे। वह नौकर अपनी भूल पर जब लज्जित होकर चुप रहा तब उसने कहा, अच्छा जाओ बुला लाओ जल्दी। नौकर झट बाहर जाकर उनको बुला ले आया और उनको पास ही आसन देकर बिठाया। बैठते ही उन्होंने कहा, आप ही gerua baba है? जी नहीं, मैं उनका दूत हूँ, उन्होंने मुझे भेजा है, वो एक ज़रूरी काम के वास्ते गए हैं। मूलचंद ने परिचय पाकर कहा, जान पड़ता है gerua baba ने आपको भेजा है, तब आप उनके बड़े विश्वासी हैं। अच्छी बात है, उन्होंने बड़ी कृपा की। मैं तो इस घड़ी बड़ी तकलीफ में हूँ, उनकी कृपा का धन्यवाद है। आप अब चिंता न कीजिए, अच्छे हो जाइएगा। जान पड़ता है आपकी कोई कीमती चीज़ खो गई है।
जी हाँ, वो तो मैं आपको कहता हूँ, लेकिन इतनी दया चाहता हूँ कि आप किसी से ये सब बातें जाहिर मत कीजिएगा। हाँ, जब माल मिल जाए और चोर का पता लग जाए तब गिरफ्तार करने पर खुले इजलास में खोल दिया जाए तो कुछ हर्ज नहीं है। कोई बात आपके कहने से बाहर नहीं होगी, आप कहिए। कहना तो यही है कि एक हार चोरी हो गया है, लेकिन ये हार मेरा नहीं है और है भी असल में जिसके पहनने की चीज़, उससे न जाने कैसे अलग हुआ, लेकिन मेरे हाथ में वो एक अजीब ढंग से आ पड़ा। अफसोस है कि यह मेरे पास से भी चोरी हो गया। बात ये हुई कि जब मुझे पता, जब मुझे मिला तब संध्या को मैं उसे प्यारी को लौटाने गया। वहां जाने पर बड़ी आफत आई, एक डाकू ने उसे छीन लिया और मेरी ये दशा कर दी। लेकिन जान पड़ता है मुरलीधर के घर पर हाथ मारने जा रहा था। अगर मैं बीच में नहीं मिलता तो उन्हीं पर वो वार करता। इतना सुनकर मेटूलाल ने उनकी ओर अच्छी तरह देखा और कहा, मुझे साफ आपकी बात समझ में नहीं आई। इतना आपके बयान से मालूम होता है कि मुरलीधर के घर में कोई प्यारी नाम की है, उसका हार आपके हाथ में पड़ गया है। मुरली बाबू का नाम तो शहर भर जानता है और उनकी कोठी भी मुझे मालूम है, लेकिन पूरा हाल उनकी चोरी जाने का और डाकू का चेहरा मोरा अच्छी तरह आप बतलावे तो बड़ा काम हो। यही बातें हो रही थी कि खिदमतगार ने पहुंचकर खबर दी कि डाकघर का हरकारा आपके वास्ते आया है। इतना सुनते ही मूलचंद के पास से मेटूलाल उठकर चले गए। फिर उनसे जो बातें हुई वह सब तो हम सुन चुके हैं। अब नोखा की चिट्ठी में लिखी घटना की ही उन्हें सबसे अधिक चिंता थी। इसी से एक बहुत ज़रूरी काम आ पड़ने की बात कहकर उन्होंने मोहलत मांगी और झट वहां से चल पड़े। नसीब की बात है कि इस समय gerua baba आप तो नहीं आ सके, लेकिन आपको उन्होंने भेजा, सो आपको भी किसी अधिक ज़रूरी काम के वास्ते जाना पड़ता है। अच्छा, तो आप जब वहाँ से छुट्टी पावे तब ज़रूर कृपा करें, मूलचंद ने कहा। तुरंत आने का वचन देकर मेटूलाल वहां से विदा हुए और एक जगह अकेले में जाकर gerua baba बन गए। जब मुरलीधर के मकान पर पहुंचे वहां उनकी राह ही देखी जा रही थी। जब भीतर गए, मुरलीधर और आदमियों को विदा करके नोखा और फेंकनी के साथ प्यारी की खाट के पास ही बैठे थे। देखते ही बोले, अरे आप पर फिर आफत आई। क्या कहे बाबा जी, दिन बिगड़ते हैं तब ऐसा ही होता है। देखिए आपके सामने ही सब है, इस बार तो सब चौपट हुआ दिखते हैं, मुरलीधर बोले। घर में चारों ओर तेज नजर डालते हुए gerua baba ने कहा, अच्छा घटना तो बतलाइए। मैं तो बाहर के कमरे में था साहब, भीतर से चिल्लाहट सुनकर आया तो मालूम हुआ कि प्यारी के कमरे से आवाज आती है, लेकिन दरवाजा बंद था। जब जोर किया तब कब्जा टूट गया। भीतर घुस आया तो सब चीजें तीतर पितर देखी। लड़की नीचे खून से डूबी पड़ी थी। नहीं जानता किस चांडाल ने यह दशा की है। उनकी बात सुनकर gerua baba ने उस घर के भीतर बाहर चक्कर दिया और सब देखकर खिड़की खोल डालने पर भीतर बाहर देखा। देखते ही देखते दरीची पर खून से लथपथ एक छोटे पाव का निशान मिला। खिड़की के पास एक फवारा देखकर उसको अच्छी तरह जांचा।
तो मालूम हुआ कि उस पर आदमी नहीं चढ़ सकता। अगर कॉर्निस पर भार देकर उतरा हो तो भी फव्वारे पर ज़ोर पड़ेगा और वह बोझ से टूट जाएगा। लेकिन फव्वारे पर भी एक जगह खून भरे पाव का दाग लगा है। इससे जान पड़ता है जरूर वहां चांडाल ने पाव रखा था। मुरलीधर ने कहा, ढंग से तो यही दिखाई देता है कि फव्वारे पर से वह आकर उतरा है, लेकिन उनके भार से वह टूटा नहीं। ये बड़ा आश्चर्य है। इन दोनों जगह पर पाव रखा है, गेरुआ ने कहा। आप क्या समझते हैं? मुरलीधर ने पूछा। मैं समझता हूं जो इस पर चढ़ा था वो आदमी नहीं है। अचकचाकर मुरलीधर ने कहा, क्या आदमी नहीं है? इसी समय फेंकनी बोली, अरे बबुई को चेत हुआ है। मुरलीधर पलंग के पास पहुंचे। gerua baba जहां थे वहीं रहे। इसी समय नोखाबाई ने gerua baba के पास पहुंचकर धीरे से कहा, अब जान पड़ता है इस चोरी का भेद खुलेगा। एक बार प्यारी को कुछ चेत आया था, तब वह बोलती बोली रही कि अब समझ गई कि गहना उसका कहाँ गया है। उसी समय मुरलीधर ने gerua baba को बुलाया। जब वह पलंग के पास पहुंचे तो फेंकनी उठकर मसेरी की आड़ में जा खड़ी हुई। उसका एक हाथ साड़ी की आड़ में जाकर तर्जनी और अंगूठे के सहारे किनारे की बत्ती बना रहा था। दूसरा आंचल संभाल धड़कती हुई छाती को मानो दाबे था। चेहरे से डरी हुई जान पड़ती थी। मुरलीधर जब बेटी के पास पहुंचे तो प्यारी ने उनका हाथ पकड़ लिया। उन्होंने उसका सिर संभाल कर तकिए पर ठीक कर दिया और ललाट पर हाथ फेर कर प्यार से बोले, काहे बेटी, अब कैसा है? कुछ बल आया? कुछ कहोगी? डरती हुई प्यारी ने चारों ओर देखकर कहा, अब भी डर लगता है। ना बेटी, डरो मत, यहाँ तो हम लोग मौजूद ही है। देखती नहीं gerua baba भी सामने है। डर किस बात का? अगर तुम कह सकती हो तो कुछ हाल तो बतलाओ, क्या बात हुई? प्यारी ने मुंह से कुछ नहीं कहा, लेकिन वह एक बार gerua baba की ओर फिर पिता की ओर देखकर चुप हो गई। gerua baba ने भाव समझकर निडर करने के लिए कहा, बोलो बेटी, सब हाल कहो, डरने का क्या काम है? प्यारी ने बहुत थोड़े में कहा, जब मैं दरवाज़ा बंद करके सोने चली तब देखती हूँ तो भीतर दराज के पास एक भयानक आदमी खड़ा है। उस पर जो गहनों का खाली बक्स था उसको उलट पलट कर देख रहा है। उसके ऐसा विकट तो कभी नहीं देखा था दादा। वह कैसा आदमी था बेटा? मुरलीधर ने पूछा। ना बाबूजी, आदमी नहीं था, धीरे से gerua baba बोले, मैं तो पहले ही कह चुका हूँ। लेकिन आदमी ही की तरह हाथ पाँव था, सीधा खड़ा रहा, चेहरा देखे से वहां डर लगता रहा। दोनों आंखें आग की तरह जल रही थी, देह भर में रोए थे, जान पड़ता था जैसे वन मानुस हो। सब लोग चौंक कर बोल उठे, वन मानुस? मैंने समझा कि उसको पकड़ लूंगी। दौड़कर धरने गई तो लगा नोचने बकोटने। फिर वही बॉक्स उठाकर कपार पर ऐसा मारा कि लहूलुहान हो गया। खून आंख में पड़ा, मेरी आंखें बंद हो गई। फिर उसने बॉक्स से मारा। अब मैं चिल्लाई तो लेकिन गर्मी चढ़ गई। फिर मैं नहीं जानती कि कहाँ क्या हुआ, लेकिन वन मानुस मेरा गहना ले गया है। gerua baba वन मानुस की बात सुनकर मन में सोचने लगे, ये बात अलबत्ते सोचने की है कि वन मानुस किसका है और किसने इसको यह सब सिखलाया है।
फिर यह भीतर क्यों आया? जब एक बार चोरी कर ले गया था तो किसी और गहरे मतलब से आया था। यही सब मन में सोचकर gerua baba ने मुरलीधर से पूछा, अच्छा, आपका या आपकी लड़की का इस शहर में कोई दुश्मन है? मैं तो जहां तक जानता हूं इस शहर की बात कौन कहे, इस दुनिया में हम लोगों का कोई दुश्मन नहीं है, मुरलीधर बोले। अब जासूस को बाहर जाने की जरूरत पड़ी। उनको कुछ देखभाल और सलाह करना था। जब कमरे से निकले, नोखा भी प्यारी के कमरे से अपने कमरे में गई। जिस समय वनमानुस की बात पर सब लोग अचकचा रहे थे, उसी समय फेंकनी मसरी की आड़ में खड़ी मन ही मन सब समझ रही थी, लेकिन मुंह से कुछ कह नहीं सकती थी। gerua baba की कनखी उसी पर थी। वह उसका रंग ढंग, उसके चेहरे का भाव और उसकी लंबी सांस सब देख सुन रहे थे। जब सब लोग वहां से चले गए तब फेंकनी झट पलंग के पास आकर घुटने के बल बैठी और सिसक सिसक कर रोने लगी। प्यारी ने कहा, रो मत फेंकनी, मुझे वैसा संघातिक घाव नहीं लगा है, खाली डर गई थी और डर से ही ऐसी दशा थी। अब डर छूट गया है, खिड़की जो खुली है इसे बंद कर दे, सर्दी मालूम होती है। बिसुरती हुई फेंकनी ने झट उठकर खिड़की बंद कर दी। gerua baba मुरलीधर के साथ आकर बाहर बैठे। बाबा ने कहा, देखिए सेठ जी, आप घबराइए मत, घटना तो ऐसी ही भयंकर है, लेकिन तो भी विपत में धीरज से काम होता है। धीरज धरिए तो उतरीन पारा, ना ही तो बूढ़ सकल परिवारा। आपके घर पर जो लगातार दो वारदातें हो गई है, इसमें डकैती ही नहीं बल्कि चांडालों का मतलब आपकी लड़की की जान लेने का मालूम होता है। मुरलीधर ने पूछा, मेरी लड़की का कौन दुश्मन है? फिर उसके दुश्मन का भी दुश्मन बात क्या है? कुछ समझ में नहीं आता। देखिए, मेरी बुद्धि में जो आता है वही मैं आपसे कहता हूँ, लेकिन मैं निश्चय होकर कोई बात नहीं कह सकता, यह बात पक्की है। लेकिन इतना ज़रूर है कि जिस वनमानुस ने आपकी कन्या के गहने चुराए हैं उसका कोई मालिक है। उसने उसको स्त्रियों का गहना चुराना सिखलाया है। वनमानुस फव्वारे पर सुगमता से चढ़कर उतर सकता है, उसके लिए कुछ कठिन नहीं है। और आपकी लड़की के गहने इसी तरह चोरी किए गए हैं। लेकिन इतनी ही बात बीच में अड़ती है कि वो वनमानुस फिर भीतर क्यों आया है? चोरी ही करने का मतलब था तब तो वह चोरी कर ही चुका था, फिर आने जाने की क्या जरूरत थी? उसका फिर आना और लड़की को घायल करना कह रहा है कि उसके मालिक का मतलब आपकी लड़की की जान लेना था। लेकिन मैं किसका क्या मतलब है और कोई किस गरज से घूम रहा है सो नहीं कहा जा सकता। लेकिन काम देखकर उसके करने वाले की गरज का अटकल किया जा सकता है। इसके सिवाय एक बात यह है कि आपकी लड़की जीती है। जब डाकू सुनेंगे तब ज़रूर समझ लेंगे। आपने उसी की जुबानी पता पाया कि गहने वनमानुस के ही हाथ से चुराए गए हैं। उससे बेहतर ये कि आप यह जाहिर करें कि डाकू घर में घुसकर माल असबाब ले गए हैं और लड़की को भी इस तरह जख्मी कर गए हैं कि उसकी जान निकल गई है। बस इसी को सुनकर वे सब बेफिक्र हो जाएंगे और समझेंगे कि असल बात किसी को जाहिर नहीं हुई है। लेकिन लड़की को यहाँ रखने से काम नहीं बनेगा, किसी न किसी तरह असल भेद खुल ही जाएगा। बेहतर है कि कोई विश्वासी आदमी प्यारी बाई को दूर लेकर जाकर रक्षा करे।
तब सब लोग समझेंगे कि सचमुच लड़की मर गई है। एक दवा ऐसी खिला दी जाए कि लड़की मुर्दे की तरह हो जाएगी, यहाँ तक कि डॉक्टर भी नहीं पहचान सकेगा। दाह करने के लिए बाहर ले जा चलकर वहाँ जो करना होगा सब कर दूंगा, लेकिन ये काम बड़ी खबरदारी से करना होगा और मरघट तक भी अपने बड़े विश्वासी आदमियों को साथ ले जाना होगा। आप खुद रहिएगा और बाकी मेरे अपने आदमी रहेंगे। ऐसा नहीं करने से चोर नहीं पकड़ा जा सकता और आज रात तक अगर आसामी नहीं पकड़ा जाएगा तो मामला बड़ा गहरा हो जाएगा। पहले तो मुरलीधर इस काम में राजी नहीं होते थे, लेकिन बहुत कुछ समझाने बुझाने पर उन्होंने हामी भरी। gerua baba ये कहकर विदा हुए कि थोड़ी देर में दवा लेकर आएंगे। कुछ देर बीत जाने पर gerua baba बग्घी करके फिर मुरलीधर के मकान पर पहुंचे। उनके हाथ में दवा देकर उसी गाड़ी पर लौट गए। ऑफिस में पहुंचकर उन्होंने दिन की ज़रूरी बातें पॉकेट बुक में लिख ली और डायरी भरकर विश्राम करने चले गए। सवेरे होते ही मुरलीधर के मकान पर कोहराम पड़ गया। फेंकनी भोग फाड़ कर रोने लगी। नोखा भी हाय बेटी हाय प्यारी करने लगी। मुरलीधर लड़की के कमरे में जाकर शोक के मारे अधीर होने लगे और घर के आदमी भी सब उदास हो पड़े। डॉक्टर बुलाए गए। उन्होंने जांच कर देखा और कहा, ये तो मामला खत्म हो चुका है। उनकी बात सुनकर मुरलीधर ने रात की सब घटना बयान करते हुए कहा, रात को डाका पड़ा था। एक डाकू मेरी प्यारी को घायल करके भाग गया है। सिर से खून बहुत देर तक जाता रहा, लेकिन तो भी ऐसी उम्मीद नहीं थी कि जान निकल जाएगी। इसी से डॉक्टर उस रात को नहीं बुलाया। लेकिन जब लड़की होश में आई तब बहुत डरी थी, रह रहकर चौंक उठती थी। देखा तो उतने डर की बात नहीं है। इसी से फेंकनी लौंडी को यहाँ करके हम लोग चले गए। उस समय बारह बजे थे। घंटे भर बाद आकर मैं फिर देख गया और एक ठंडी दवा भी पिला गया था। उससे कुछ मगज ठंडा हुआ भी था। कुछ घंटे बीतने पर लौंडी ने खबर दी कि लड़की एकदम काट की तरह पड़ी है, हिलती डुलती तक नहीं, न सांस ही चलती है। तब आपको बुलाया है। डॉक्टर ने कहा, आपके खानदान वालों का दिल बड़ा कमज़ोर है, यही कारण है कि यह हालत हुई है, नहीं तो कोई जख्म उतना संघातिक नहीं है, लेकिन दिल की हरकत बंद होने ही से ये लड़की मरी है। मैं सर्टिफिकेट देता हूँ, सवेरे ही मैं कॉरोनर से मिलूंगा, आप उसकी चिंता मत कीजिए, लेकिन उस चांडाल डाकू को पकड़ने की कोशिश कीजिए। जरा दाह कर्म में जल्दी मत कीजिएगा, कॉरोनर की रिपोर्ट होने पर संस्कार करना होगा। यही सब बातें समझाकर डॉक्टर चले गए। जिस सड़क पर मुरलीधर का मकान है उसी के मोड़ पर एक छोटी किंतु बड़ी साफ सुथरी तीन मंजिली अटारी चिकचिका रही है। उसी में एक स्त्री रहती है। उम्र अड़तालीस पचास बरस की होगी। उनके साथ एक लौंडी और एक टहलुआ है। रंग ढंग से जान पड़ता है कि उस स्त्री का समाज से कुछ स्नेह नाता नहीं है। कोई उसके घर न आता है, न वह किसी के काम प्रयोजन में जाती है। उस स्त्री के मोहल्ले में दुष्ट बदमाशों की बस्ती नहीं है।
रात के ग्यारह बज गए हैं। वह स्त्री अपने कमरे में लौंडी के साथ बड़ी महाभारत कथा पढ़ रही है। कुंती और उनके पांच पुत्रों की कथा चल रही है। कर्ण उनकी कन्यावस्था के पुत्र है। कुरुक्षेत्र के युद्ध के समय कुंती ने अपने पुत्रों को वह समाचार दिया। यही बातें हो रही थी कि तीसरे मंजिल से चिल्लाहट सुनाई दी, लेकिन मालूम हुआ कि चिल्लाहट आदमी की नहीं है। उसके डेकरने से बड़ी घबराहट हुई। बार बार वह चिल्लाहट सुनाई देने लगी। स्त्रियां चौंक उठी। जब वह स्त्री आवाज ताड़कर ऊपर वाली कोठरी में पहुंची तो देखा दरवाजे पर भोकू लाठी लिए खड़ा है और भीतर एक भयंकर जानवर है। हाथ पांव आंखें सब आदमी से है, मुंह बंदर से मिलता है, शरीर में देह भर रोए है और वही भोकू की लाठी खाकर डेकर रहा है। स्त्री बोली, अरे ये तुम क्या कर रहे हो? ये कैसा भालू है? मैं घर में रहती हूँ और कुछ नहीं जानती। ये तो आदमी की आंख है दादा, इसको लेकर तुम यहाँ करते क्या हो? आज तक तुमने इसकी कुछ बात मुझसे नहीं कही, ये कैसी बात है? क्रोध में आकर स्त्री यह कहती हुई अपने कमरे में चले गई। भोकू भी उसके पीछे गया। जब वह अपने कमरे में पहुंची, लौंडी को बाहर जाने का इशारा करके भोकू भीतर गया और कहने लगा, मालकिन। वो चौंक कर बोली, अरे यहाँ तो किस वास्ते आया है? हाथ जोड़कर भोकू बोला, जरा बैठ जाओ मालकिन, कुछ बातें कहनी है। स्त्री भोकू का भाव देखकर चौंकी। उसके चेहरे पर डा और बदला लेने का भाव था। स्त्री बैठ गई। कुछ दूर पर भोकू भी बैठ गया और बोला, ये तो आप जानती ही है कि मैं मालिक हूँ, मैं ही मालिक हूँ और सब मेरे हाथ में है। रुपया पैसा सब तुम्हारे हाथ में रहा, उसका क्या था? मैं क्या जानती, सब तुम ही जानते होगे। आप तो जानती ही हो, गुंधर साहू मरती बार बहुत धन छोड़ गए थे, वही सब आपको मिला है, यही मैं जानती हूँ। और आज तक यहाँ के इस मकान का किराया वगैरह सब उसी रुपए से खर्च तुम चलाते हो, लेकिन कितना रुपया या कितने का प्रामिसरी नोट कहाँ जमा है और उसका सूद कितना मिलता है, यह सब मैं कुछ नहीं जानती। इतना जानती हूँ कि मरने से पहले तुम उनके पास थे, उसके बाद से बराबर यही हो। तुमको मैं उनका नौकर जानती हूँ, लेकिन सब रुपया पैसा तुम्हारे हाथ है, तब नौकर काहे को? तुम तो मालिक ही हो। जब मेरा रुपया होने पर भी मेरे हाथ में कुछ नहीं है, तब मैं तो कुछ नहीं हूँ। अच्छा, अब यह सब धन चला जाए तो क्या आप भीख मांगती फिरोगी मालकिन? ये तुम क्या बकते हो भोकू? मैं तुम्हारी बात भी कुछ समझ नहीं सकती। तुम्हारा ढंग देखने से मुझे बड़ा डर लगता है। मेरे हाथ में सब है, मैं जो चाहूँ सो कर सकता हूँ। तो जो तुम्हारे धर्म में आवे सो करो, मैं क्या कहूँ? देखिए, गुंदर साहू जिनके साथ आप इस शहर से भाग गई थी, वो बड़े सुंदर जवान और भले आदमी थे। काशी जाकर भी ये बड़े भले मानुस के जामे में रहे। बड़े ठाट से उनका वहाँ चलता रहा। आप वहाँ उनकी घरनी और आपके वह पति थे। चाल चलन जैसी अच्छी रूप भी वैसा ही सुंदर देखने में था, लेकिन वह भीतर बड़े भारी डाकू थे।
डाकू थे? हाँ, आप जो जानती थी कि बार बार काशी किसी काम के लिए जाते थे, लेकिन वह काशी का बहाना करके कभी काशी, कभी पटना, कभी प्रयाग या और जगह जाकर अपने गिरोह से मिलते और डाकूपना करके माल लाते थे और उसी से अपना काम चलाते थे। मैं भी उन्हीं के गिरोह का डाकू हूँ। जब पिछली बार गए तब पुलिस वाले के पंजे में पड़ गए, लेकिन पुलिस वाले उन्हें पकड़ नहीं पाए। दूर से गोली मारकर घायल किया, लेकिन उसी चोट से उनकी जान चली गई। मरती बार मुझसे गंगा माता और विश्वनाथ की कसम देकर आपको मेरे ही ऊपर सौंप गए। हम लोग कसम खाकर जो बात देते हैं उसको जान रहते तक निभाते हैं। मैंने आज तक उसका निभा किया है। आपको तो उन्होंने मरती बार यही कहा था कि शिकार में गए थे, एक शिकार की गोली मुझे लग गई। हाँ, मुझसे तो मरती बेर यही कह गए। अब भोकू की बात सुनने पर स्त्री को बड़ा डर हुआ। उसने मन में कहा, बाप रे बाप, अभी न जाने क्या कहेगा। यही आपको उन्होंने धोखा दिया। उनको गोली शिकारी की नहीं, पुलिस वाले की लगी थी। अगर यही बात सही है तो हम लोग का खर्च कैसे चलता है? सब मैं ही चला रहा हूँ और कहाँ से आता है? तो इतना रुपया तुम कहाँ से पाते हो? सब हमारा गब्दू लाता है। गब्दू क्या इस वनमानुस का नाम रखा है? हाँ मालकिन, यही गब्दू हम लोगों का खर्च चलाता है। आपके धर्म कार्य, पाठ पूजा सबका खर्च यही जुटाता है। मैंने इसको खरीद कर सबक सिखाया है। अब यह जो काम करता है वह आदमी से हरगिज नहीं हो सकता। ये बड़ा चालाक आदमी है, हमारे इशारे पर काम करता है, कभी भूलता नहीं। ए, स्त्री बोली, आपने समझा नहीं मालकिन, बात यह है कि यह गब्दू एक चालाक चोर है। चोर है? हाँ, जहाँ कहे इशारे पर पहुंच जाएगा, जिसको इशारा करे उसी को ले आएगा। वो बड़े आदमियों के घर में घुसकर बहू बेटियों के गहने चुरा लाता है। मैं सोने के गहनों को गलाकर, पीट कर, चौरस करके सर्राफ के यहाँ बेच देता हूँ। उनमें कोई हीरा लाल जड़े हो तो उनको उखाड़ कर, काट कर, तराश कर, नया करके जौहरियों के हाथ खर्च करता हूँ। इसी तरह दो दिन, इसी तरह तो दिन कटता है। तो हम लोग चोर की चोरी से अपना काम चलाते हैं। हाँ मालकिन, असल बात तो यही है। बस करो भोकू, मैं ऐसे पैसे को प्रणाम करती हूँ, इससे भीख मांगना ही अच्छा है। इतना सुनने पर भोकू उस घर से चुपचाप बाहर हुआ। स्त्री बहुत देर तक अपने बिछौने पर करवट बदलती रही। बहुत रात गए पर उसे नींद नहीं आई थी, इस कारण सवेरे देर से जागी। फिर लौंडी को बुलाकर गंगा नहाने गई। स्नान करके लौटती बेर कुछ दिन चढ़ाया। रास्ते में मुरलीधर का मकान पड़ा। उस घर के सब आदमी शोक में थे। भीतर से स्त्रियों का रोना सुनाई देता था। लौंडी ने दरबान से जाकर पूछा, क्या हुआ? उसने कहा, मालिक की लड़की प्यारी को डाकुओं ने मार डाला है। दरबान से लौंडी की यही बातें हो रही थी और मालकिन रास्ते पर खड़ी थी। दरबान ने कहा, इसी रात को बेचारी लड़की मर गई है, बुरी तरह से घायल कर गए थे, डॉक्टर आते जा आते आते मर गई। वही एक लड़की थी और कोई घर में नहीं है।
उसी समय दूसरे महल की खिड़की का पर्दा उठा। मुरलीधर सामने दिखाई पड़े। उनका चेहरा मलिन था। मुरलीधर ने देखा मालकिन और लौंडी पास ही पास खड़ी बातें कर रहे हैं और खिड़की की ओर ताक रहे हैं। मालकिन ने मन में कहा, अरे ये क्या दशा है, ये तो जीते हैं। मुरलीधर ने दोनों को देखकर पर्दा गिरा दिया और धीरे से भीतर चले गए। ऐसा जान पड़ा कि जो कुछ उन्होंने देखा उससे दिल पर बड़ी चोट आई। उधर लौंडी ने सब हाल जाकर मालकिन से कहा। डाकुओं के हाथ से प्यारी का मारा जाना सुनते ही उसके भीतर बड़ी वेदना सी हुई। जासूस gerua baba सवेरे ही उठे। उन्होंने मुरलीधर के घर जाने का ठीक किया, क्योंकि कॉरोनर की जांच हो जाने पर लाश मिलेगी। इन सब कामों में बड़ी खबरदारी की दरकार थी। अपनी मदद के लिए उन्होंने मन लायक विश्वासी आदमी ऑफिस से चुन लिए। जब ऑफिस से बाहर निकले तो देखा कि एक बालक हरकारा एक छोटे कद वाले आदमी के साथ सामने से आ रहा है। उस अनोखे नाटे आदमी को देखते ही gerua baba को बाबू मूलचंद के घायल होने की बात याद आई। उनके मन में आया कि वह आदमी भी वैसा ही था जिसने उनको घायल किया था, लेकिन जल्दी से वह ऑफिस के पास आकर उस लड़के को छोड़ दिया और आप झट चला गया। वह लड़का ऑफिस के बरामदे की ओर अलसाया हुआ धीरे धीरे चलता था। उन दोनों को देखकर gerua baba वही टहलने लगे। उनको पहचान कर लड़के ने प्रणाम किया। gerua baba ने लड़के से पूछा, तुम्हारा क्या नाम है? मेरा नाम तो नगीना है। गेरुआ बोले, रहते कहाँ हो? पास ही खपरेल के मकान में रहता हूँ। तुम्हारे माँ बाप कहाँ है? इतना सुनने पर उसने सिर झुका लिया। आंखों से कई बूंद आंसू निकलकर टपक पड़े। भारी आवाज से बोला, अब तो नहीं है, लेकिन जो आदमी साथ आया वो तुम्हारा कौन है? मुझे मालूम नहीं। तुमसे वह क्या चाहता था? राजी खुशी पूछता रहा और यह भी पूछता रहा कि महीना बढ़ा या नहीं। तुमसे ये बात आज ही पूछता था? नहीं, जब मिलता तब पूछता है। कभी कुछ तकलीफ होती है तो देता भी है। जब मेरी नौकरी लगी थी तब इसने मेरी बहुत मदद की है। इसी उम्र में मैंने बड़ी बड़ी ठोकर खाई है, बहुत जगह नौकरी की है। जान पड़ता है नौ बरस से मैं ऊपर का हूँ। कैसे समझा कि तुम नौ बरस के हो? ये आदमी कहता है, इसी से सुना है। नाम जानते हो इसका? कहाँ रहता है सो मालूम है? नाम तो जानता हूँ, भोकू है, लेकिन मालूम नहीं कहाँ रहता है। कभी कभी आता है फिर गायब हो जाता है। अच्छा, अगर तुम इसका ठिकाना जांच कर हमको बतला दो तो हम पाँच रुपया तुमको मिठाई खाने के वास्ते देंगे। बोलो, लोगे? अच्छा देखेंगे, कहकर लड़का चला गया। gerua baba फिर ऑफिस लौट आए और अपने अफसर अवधेश नारायण से बात करके बाहर चले। इस बार सीधे मुरलीधर के मकान की ओर रवाना हुए। आधी रात के समय जब gerua baba मुरलीधर की बहन नोखा की चिट्ठी पाकर उनके मकान की ओर गए, तब उनके मकान से थोड़ी दूर पर मोड़ के पास एक मकान के सामने एक सिपाही पहरे वाले से भेंट हुई। वह उस मकान के सामने बड़ा चकित होकर देख रहा था। gerua baba ने पूछा, यहाँ क्यों खड़ा है?
इस मकान के ऊपरी वाली कोठरी से एक अजीब चिल्लाहट आई है, सिपाही बोला। उसकी बात सुनकर gerua baba ने और तो कुछ न पूछा, लेकिन उस मकान का ख्याल करके चले गए। जब लौटे तब उन्होंने देखा कि दो स्त्रियां उसमें घुस गई। एक की आयु अधिक थी, ढंग से मालकिन जान पड़ती थी, दूसरी लौंडी। उन्होंने बगल वाले दुकानदार से पूछा तो वह कुछ पता नहीं दे सका। आज जब मुरलीधर के मकान पर पहुंचे, उनको उदास पाया। उन्होंने समझा कि इसकी घटना से ऐसा हुआ होगा। gerua baba को आदर से आसन देकर बोले, आज मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। मैंने आपके सुपरिटेंडेंट अवधेश नारायण को खबर भेजी है। आपने आती बेर रास्ते में दो स्त्रियां को देखा है? हाँ, दोनों एक तीन मंजिले मकान में चली गई है। आप फिर उनको देखें तो पहचान लेंगे। हाँ, मैंने ख्याल करके उनको देखा है, सामने आते ही पहचान लूंगा। मुरलीधर ने एक फोटो देकर कहा, अच्छा आप देखिए तो इस फोटो को। देखकर gerua baba बोल उठे, हाँ ये उन्हीं में एक का फोटो है जो बड़ी उम्र की है और जिसको मैं मालकिन समझता हूँ। दूसरी इसकी लौंडी है। बात इतनी ही है कि ये फोटो आजकल का नहीं, कई बरस पहले का है। मुरलीधर ने पूछा, आप भूलते तो नहीं हैं? नहीं नहीं, अच्छी बात है, सुपरिटेंडेंट भी आते होंगे, उनसे ये बात मैं कह दूंगा। आपके कहे मुताबिक मैं सब काम कर डाला है, देखिएगा सब आपको संभालना होगा। कुछ परवाह नहीं, डॉक्टर है ही है, मैं भी मौजूद रहूंगा। हाँ, ऐसा ही तो बंदोबस्त हुआ है। इसी समय अवधेश नारायण आ पहुंचे। उनको आदर से बैठाकर मुरलीधर ने कहा, आपको याद होगा कई बरस हुए मैंने अपनी स्त्री की खोज के लिए निवेदन किया था। आज देखा तो वही स्त्री एक लौंडी के साथ नहाकर सामने से गई है। सुपरिटेंडेंट ने बात सुनकर gerua baba की ओर देखकर कहा, मैं तो आपको यह बात पहले भी कह चुका हूँ। हाँ, इन्होंने भी उन दोनों को किसी घर में घुसते देखा है। gerua baba की हाँ कहने पर उनमें बातें होने लगी। फिर थोड़ी ही देर पर gerua baba वहां से विदा होकर बाबू मूलचंद के यहाँ चले। रास्ते में वहां के अखबार का एडिटर मिला। उसको घर का नंबर और सड़क बताकर कहा, कोई संवाददाता भेजकर खबर लीजिए, वहां कोई घटना हुई है। वहां से आगे बढ़ने पर वह एक जगह मेटूलाल बने और मूलचंद के मकान पर पहुंचकर नौकर को खबर दी। वहां से परवानगी पाते ही उनको वह भीतर ले गया। अब मूलचंद के पास बैठकर उन्होंने कहा, आप मुझे बड़ा लापरवाह और आलसी समझते होगे, लेकिन क्या करूं, मैं एक जरूरी काम में फंस गया था। अब नरमी से मूलचंद ने कहा, नहीं, आप ऐसा मत समझिए, जब आप तकलीफ करके आ गए हैं तब मेरा सब काम सिद्ध ही है। फिर मूलचंद सच कहने लगे, अब आप समझ लीजिए कि कल रात की घटना से मेरे मन में बड़ा उद्वेग है। कल जहां तक मैंने आपको कहा था उससे आगे कहता हूँ। जो चीज़ मेरे पास से उस चांडाल ने छीन ली है वह एक जड़ाऊ हार था, सोने का बना था। हीरे मोती लाल पुखराज करीने से जड़े थे।
उसमें जो सबसे बड़ा हीरा बीच में था, वह उसमें से उखाड़ा गया है। वह प्यारी का है, ये मैं जानता हूँ। दहेज में और गहने जो मिले थे, उसमें से उस हार को मैंने खास तौर से देखा था। आधी रात से कुछ पहले मैं यहाँ आया था। उसके बिहान ही में बाहर जाने वाला था, लेकिन इसी आफत में पड़कर जा नहीं सका। मैं ससुराल से लौटकर बगीचे के किनारे आता था। बाहरी फाटक खुला देखकर संदेह हुआ, क्योंकि रात बहुत जा चुकी थी। इसी कारण मैं भीतर घुसा। तब मैंने देखा दो चोर धीरे से रास्ते की आड़ में छिप गए। मैंने झपट कर उनको पकड़ना चाहा। दोनों दो ओर भागे। मैंने एक का पीछा किया, जिसका मैंने पीछा किया उसकी अनोखी चाल देखकर मैं चकित हुआ। कभी सीधा चलता, कभी हाथ धरती में रखकर चौपाइयों की तरह दौड़ता था। इसी तरह वह तेजी से गुलाब के पेड़ों के बीच में होता हुआ भागा। उस समय मैंने सुना कि कोई आदमी झाड़ी में छिपा है और धीरे से गब्दू गब्दू आ कहकर पुकार रहा है। मैं बराबर दौड़ता जाता था। जब एक ही दो फाल वह रह गया, तब मैंने हाथ बढ़ाकर पकड़ना चाहा। उसके हाथ में देखा तो कोई चीज चमक रही है। उसने वह चीज धरती पर फेंक दी। मैंने उसे उठा लिया। इस अवसर में वह दूर भाग गया। पीछे मैंने बगीचे में बहुत ढूंढा, लेकिन कहीं किसी का पता नहीं चला। तब मैंने वह चीज देखी तो वही हार है। मैं देखते ही पहचान गया। मैं उस घड़ी वहां न पहुंचता तो चोर जरूर उसे ले ले, ले जाते। मैं उसी चीज को वापस देने के वास्ते गया था, किसी वजह से घर में नहीं गया। फेंकनी लौंडी को देखकर मैंने उसके हाथ में देना चाहा। उसको न जाने क्या हो गया, वह पागल की तरह चिल्लाकर भाग गई। फिर तो मुझ पर जो आफत आई वो आपने देखा ही होगा। हाँ, मैंने देखा था, और उसके सिवाय और बातें भी मुझे मालूम हुई है। मैं आपका वो हार बहुत जल्द बरामद करूंगा। इस घड़ी एक काम के वास्ते जा रहा हूँ, फिर आपसे मिलूंगा, गेरुआ ने कहा। जब gerua baba ऑफिस से मुरलीधर के महल की ओर जाने को चले, तब लड़के को एक आदमी के साथ उन्होंने देखा। फिर उसे छोड़कर वह दूसरे रास्ते चला गया। बालक ऑफिस की ओर आया। उसने gerua baba की जो बातें हुई वह सब आपको मालूम ही हो चुकी है। जब gerua baba और सुपरिटेंडेंट भीतर जाकर मिले, उन्होंने कहा, मैं अभी मुरलीधर के लड़के से बात करके आया हूँ। सुपरिटेंडेंट बोले, ए, मुरलीधर का लड़का? मुझे तो यही नहीं मालूम था कि उनको लड़का है। मुझसे तो दस बारह बरस से मेलजोल है, लेकिन कुछ खबर मैं नहीं जानता कि उनको लड़का है। अच्छा, दस बरस से उधर की बात तो आपने सुनी है? यह आपकी पहली मैं नहीं समझ सकता कि क्या कह रहे हैं। आपने एक बार मुझसे कहा था कि नौ दस बरस हुए मुरलीधर की स्त्री बाहर चली गई, उसकी फिर कुछ खबर नहीं मिली। चिट्ठी में एक लड़का पैदा होने की बात उसने लिखी थी। उसी तारीख के मुताबिक वह लड़का दस बारह बरस का होगा।
हाँ, ये बात मैंने ही आपसे कही थी, मैं मानता हूँ। वही एक लड़का है, इस घड़ी दस बारह बरस का होगा, इसी शहर में है, उसका नाम इस घड़ी नगीना है। जब ज़रूरत हो ये लड़का मिल सकता है। अच्छी बात है बाबा जी, खुद मुरलीधर की चिट्ठी मौजूद है, लड़का हो या लड़की, जो कोई उसको उनसे उनके पास पहुंचाएगा वो पाँच हजार रुपया इनाम पाएगा। अच्छी बात, ये तो पक्का है कि ये लड़का है और उसका चेहरा मानो मुरलीधर का शॉर्ट एडिशन है। माँ बाप है या नहीं उसकी कुछ खबर उसको नहीं है। अच्छा, आपने ऐसा लड़का देखा है तो उस पर निगरानी रखिए। ये कहकर अवधेश नारायण मुस्कुराए। वह पास ही खपरेल के मकान में रहता है, हरकारे का काम करता है, gerua baba बोले। अब फिर gerua baba ऑफिस से निकलकर मुरलीधर के मकान को रवाना हुए, लेकिन रास्ते में वो लड़का मिला, उसको लिए हुए लौट आए। सुपरिटेंडेंट ने देखा तो उन्हीं का गुप्तचर है। अच्छी बात है, आप जाइए, ये तो हमारी नज़र में ही रहेगा। यही कहकर gerua baba को वहां से विदा कर दिया और आप उस बालक से कई बातें पूछकर उन्होंने अपना संदेह मिटा डाला और पहले जितना उसका आदर प्यार करते थे उससे अधिक करने लगे। इसके बाद वो ऑफिस के कमरे में आए। तुरंत ही मुरलीधर के यहाँ से खबर आई और चट वहाँ चले गए। वहाँ जो बातें हुई वह सब आप पहले सुन चुके हैं। अब मुरलीधर के मकान से चलकर अवधेश नारायण मुरलीधर की निकली हुई स्त्री देवी बाला की खोज में चले। gerua baba के बतलाए हुए ठिकाने से मुड़कर पहुंचकर उसी घर में घुसे। भीतर जाकर दाई दाई पुकारने लगे। दाई ने नीचे आकर पूछा, का है? अवधेश बोले, तुम तो पहचानो कि नहीं, मैं आया हूँ बहुत दूर से, मालकिन से कुछ कहना है। अभी तो नहाकर आई है, पूजा पर बैठी है, थोड़ी देर पर आना। हमको यहाँ रहना नहीं है, दो दो बात तो करना ही है, पूजा करती है तो करती रहे, वहीं से सुन ले। लौंडी बोली, आमर कहाँ से आए हो जो ऐसी बात करते हो? मैं उन्हीं से कहूँगा, यहाँ से चिल्लाना ठीक नहीं होगा। ये कहते हुए वो दाई की न मानकर ऊपर चले गए। जहाँ से खड़ी वो बात करती थी, दरवाजे पर जाकर देखा तो मालकिन पूजा पर बैठी है। फोटो की याद बनी ही थी, देखते ही उन्होंने पहचान लिया। कहा, मैं देवी बाला से कुछ कहना चाहता हूँ। स्त्री बोली, क्या कहना है? जरा पानी तो लाओ दाई। कहकर अवधेश नारायण ने पहले उसको विदा कर दिया। तब अकेले में वे कहने लगे, मैं आपसे आपके लड़के की कुछ बात कहने आया हूँ। स्त्री बोली, लड़का हमारे कहाँ है? अवधेश बोले, आपके निकल आने से पहले जो लड़का पैदा हुआ था उसी की बात मैं कह रहा हूँ। तुम्हारी बात समझ में नहीं आती, जान पड़ता है किसी दूसरी देवी बाला की बात तुम करते हो। देखिए, फजूल टाल मटोल से काम नहीं बनेगा। मैं जासूस हूँ, आप मुरली बाबू की घरनी, नाम आपका देवी बाला है, आपकी सब बातों का मुझे पता है। नाहक गड़ा मुर्दा क्यों खड़वाती है?
ये बात सुनकर स्त्री बड़ी अचकचाई, मन में सोचने लगी, बात क्या है? उन्होंने इसके साथ मुझे बुलवाने का इरादा किया है क्या? लेकिन ऐसा भरोसा नहीं होता, मुरली घमंडी आदमी ऐसा काम नहीं करेगा। वो अपने चैन से दिन काट रहे हैं, ये काम क्यों करेंगे? इसके साथ ही अपनी दुर्दशा याद आई, जिसके मुंह में पड़कर घर से निकली थी, उसका खराब स्वभाव, इस समय की हालत, भोकू के पंचे में रहना, यह विचार कर बड़ा दुख हुआ। निदान उनकी बातों पर कुछ भला बुरा न कहकर बोली, आपका मतलब क्या है? आप जब घर से निकल गए उसके तीन महीने पर आपने अपने संतान होने की बात लिखकर अपने मालिक को भेजी थी। हाँ, भेजी रही। यह भी लिखा था कि इसी संसार में कहीं उनका लड़का है, यहाँ तक कि माता को भी मालूम नहीं कि कहाँ है। इसमें आप भूलते हैं। अच्छी बात है, ऐसी भूल चाहते भी है। नहीं, फिर भी आपने नहीं समझा। जिस लड़के की बात आप कर रहे हैं वो तो तीन ही दिन में मर गया। वो लड़का था या लड़की? लड़का। तब तो आप ही भूलती है। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। इतना जोर देने का कारण? बात यह कि गुंदर की और बात में चाहे जितनी शिकायत हो, लेकिन मुझे इतना चाहते थे कि मुझे दुख होने का भय करके उन्होंने बालक के मरने की खबर मुझे नहीं दी। उनका एक नौकर था, उसी ने खबर भेजी थी। उस समय हम लोग काशी में थे। अब सोच लीजिए कि वह कैसे जीता होगा। अच्छा, वह नौकर कहाँ है? यही है, आप चाहे तो मैं पुकार दूं। अच्छी बात है, बुलाओ, लेकिन इतनी दया जरूर कीजिए कि उसको पता न दीजिए, नहीं तो कुछ भी बात नहीं बतलवाएगा। मैं इस पर्दे के अंदर जाकर छिप जाता हूँ। लौंडी को पुकार कर मालकिन ने पूछा, भोकू कहाँ है? वो चोर कोठरी में है। बात यह कि इस समय रोज वह कुछ देर उसी को, चोर कोठरी में रहता था। मालकिन ने अचकचाकर पूछा, चोर कोठरी कैसी? सीढ़ी के नीचे जो छिपी कोठरी है उसी में रोज इस समय जाता है और ठक ठुक करता है, तो कुछ पता नहीं चलता। लौंडी बोली, अच्छा, उसको मेरे पास भेजो। अब बुलाहट पाकर भोकू आया। अवधेश नारायण आड़ में छिपकर सब देखने सुनने लगा। मालकिन ने पूछा, मैंने एक बड़ी अनोखी खबर पाई है भोकू। कौन खबर मालकिन? लड़के की खबर मिली है। मैं तो जानती थी कि दस बरस हुआ होगा, वह जन्मा और मर गया था। इतना सुनकर वो भोकू चुप हो रहा। स्त्री ने पूछा, क्या सचमुच वह मर गया था? इतने दिन पर आज आपको क्यों संदेह हुआ मालकिन? मुझे मालूम हुआ कि वह जीता है। फिर भोकू चुप रहा। स्त्री ने पूछा, सब बात साफ बोलकर बतलाओ भोकू। क्या बतलाओ? यही कि वह जीता है या नहीं? हाँ मालकिन, वो आज भी जीता है। ए, तो मेरा बच्चा अभी जीता है? हाँ मालकिन, जीता है। इतना सुनते ही मालकिन मानो आसमान से गिरी। वह कहने लगी, तो इतना ठगपन मेरे साथ क्यों किया? अब मैं आपसे कुछ छिपाना नहीं चाहता। इतने दिन तक छिपाने की जरूरत थी, बालक अभी जीता है। बात यह थी कि आपके मालिक गुंदर बाबू उस लड़के की झंझट पसंद नहीं करते थे।
लड़के बच्चे झंझट होते हैं। हमको तो उन्होंने हुक्म दिया था कि इसको गला दबाकर मार डालो। उफ, बाप रे बाप, ऐसे हत्यारे। मैं तो सरकार को बतला ही चुका हूँ कि वह बड़े निर्दयी और कट करेजी थे, लेकिन थे बड़े सुंदर, जो सरकार को मालूम ही है। मैंने उस लड़के की जान नहीं मारी, एक बुढ़िया को सौंप दिया था। उसके बाद वह खुद खत्म हो गए। उसके बाद मैं उस लड़के को यहाँ लाया। अब तक वह जीता जागता है, बड़ा होशियार और होनहार है। मालकिन सौ हजार में एक है, मेरी बराबर उस पर नजर है। उकताकर मालकिन ने पूछा, इस घड़ी वो कहाँ है? इसी शहर में है, भोकू ने कहा। तो कहाँ है, कैसे जीता है? एक जगह बालदूत का काम कर रहा है मालकिन। अच्छा, उसको मेरे पास ले आओ। बहुत अच्छा, मैं लाऊंगा मालकिन। ठीक बोलो, लाओगे ना? हाँ मालकिन, लाऊंगा, काहे नहीं। आपका लड़का आपसे दूर रखने में मुझे क्या मिलेगा? अच्छा लाना। हुक्म सुनकर भोकू चला गया। अब अवधेश नारायण बाहर आए। मालकिन ने पूछा, सब सुन लिया आपने? हाँ, सब सुना है हमने। मैं तो बड़े अचरज में हूँ। हाँ, अचरज में होने की बात तो है ही, अवधेश बोले। अच्छा, आप उस लड़के का क्या करेंगे? उसके बाप के पास पहुंचा देंगे? नहीं, आप हमको देवे, हमें कोई नहीं है। ऐसा कैसे होगा? काहे नहीं होगा, जरूर हमको ही देना होगा, मालकिन बोली। देखिए, आप नाराज न होगा मालकिन। माँ के पास लड़के को रहने में सुख है सही, लेकिन जब वह माँ पति छोड़कर घर से निकल गई तब लड़के का मोह करने की क्या जरूरत है? कानून तो उसे बाप ही के पास न पहुंचाएगा। इतना सुनने पर वह बिसुर बिसुर कर रोने लगी। अवधेश नारायण ने कहा, मैं आज आपके पास इसलिए आया था कि आपके लड़के की सब बात जानती होगी। मैं आज आपके पास इसलिए आया था कि आप लड़के की सब बात जानती होगी और आपसे इसका पूरा पता लग जाएगा कि वह मुरलीधर ही का है। लेकिन देखते हैं तो आपको कुछ भी खबर नहीं है, लेकिन दया माया आपको है। आप चिंता न कीजिए, वह लड़का मेरे ही पास है। लेकिन आप जो लड़के को मांगती है उसमें विचार कीजिए तो उसको बाप के यहाँ रहने में ही उसकी भलाई है। खाली लिखने पढ़ने ही का सुविधा नहीं, बल्कि मुरलीधर का वारिस उसके सिवाय दूसरा कोई नहीं है। लेकिन आपके पास रहने में बड़ी गड़बड़ी है। पहले तो आपसे किसी से कुछ नहीं नाता नहीं, फिर उसको आप अपनी सब बातें बतला भी नहीं सकती, और उसके बाप की सब जायदाद दूसरा कोई भोग करे, ये तो उचित नहीं है ना। फिर मुरलीधर गंभीर आदमी है, उसको आपके कलंक की बात हरगिज नहीं कहेंगे। आप सब नीच ऊंच भला बुरा विचार कीजिए। देखिए, मैं जो कहता हूँ उसमें भलाई है या नहीं। मालकिन रो रो कर कहने लगी, हाँ भगवान, मैं अपने बेटे की भी कोई नहीं ठहरी। हाँ, संसार में मेरा रहना नहीं के बराबर है। सब कुछ होते हुए भी मेरा कुछ नहीं है। धिक्कार है मेरी कुबुद्धि पर। हाय, यही कहकर वो बिसुरने लगी और अवधेश नारायण वहां से विदा हो गए।
जब अवधेश नारायण अपने ऑफिस में पहुंचे, देखते हैं तो gerua baba बैठे कुछ चिंता कर रहे हैं। दो एक बातें दोनों महाशय में हुई, फिर दोनों अपने अपने आराम कमरे में चले गए। लेटे लेटे सुनते हैं तो सड़क से अखबार बेचने वाला चिल्लाता है, बड़ी गजब खबर है, भयंकर डकैती, बड़े घर में खून। gerua baba ने बाहर निकलकर एक कॉपी अखबार की खरीदी। उसमें देखा तो मुरलीधर के घर पर डाका पड़ने और उनकी लड़की के खून होने की खबर छपी है। प्यारी के गहने चोरी जाने का समाचार दिया हुआ है। जिस समय gerua baba अखबार पढ़ रहे थे, उसी समय भोकू ने भी एक अखबार लेकर अपनी मालकिन के हाथ में पहुंचाया। वह सब समाचार पढ़कर आंसू बहाने लगी। मन में कहने लगी, मेरी लड़की की दशा हुई है, यही बैठी मैं सुन रही हूँ, कुछ कर नहीं सकती। ऐसी अभागिन, ऐसा कर्म हमारा। भोकू ने खबर पढ़कर उससे और ही ढंग का स्वाद पाया। मन में कहने लगा, यह काम हमारे गब्दू का है, उसी ने स्त्री का खून किया है, लेकिन इस काम से आफत आएगी। बेहतर है कि इस गब्दू को अब मार काट कर गंगा में डाल दे, जिसमें कुछ किसी को पता न लगे। लिखा है कि चोट वैसी संगीन नहीं थी, लेकिन डर के मारे दिल की हरकत बंद होने से मौत हुई है। अगर मरने से पहले उसने सब घटना बयान कर दी होगी, तब तो जासूस के मारे जेल से जान नहीं बचेगी। अब ऐसा करना चाहिए कि गब्दू का किसी को कहीं कुछ पता न चल सके। यही सब सोच विचार कर भोकू ने मन में ठीक किया कि कारण की जांच के बाद एक बार फेंकने से भेंट करके सब तय करके सब ठीक करना होगा। उधर अखबार में छपी खबर पढ़कर हाल जानने के लिए मुरली बाबू के दरवाजे पर लोगों की बड़ी भीड़ हुई। कॉर्नर की जांच खत्म होने में देर नहीं लगी। काम पूरा करते ही संस्कार करने का हुक्म देकर वह चले गए। जब भीड़ में तरह तरह की बातें होने लगी, भोकू किनारे खड़ा सब देख सुन रहा था। इसी समय फेंकनी घर से बाहर आई। देखते ही भोकू उसके पास गया। उस पर और किसी ने तो ध्यान नहीं दिया, लेकिन ऊपर खड़े gerua baba की आंखों से वो ओट नहीं हुआ। दोनों में कुछ देर बातें हुई, फिर भोकू चला गया। अकेले फेंकनी खड़ी देख रही थी, क्योंकि सुनती थी कि प्यारी बाई की लाश लोग लिए आ रहे हैं। इतने में gerua baba ने बगल से आकर उसका हाथ पकड़ा और दूर जाते हुए भोकू को दिखाकर पूछा, ये आदमी कौन है? वह तो अकबकाकर उनका मुंह ताकने लगी, कुछ जवाब नहीं दिया। तब उन्होंने कहा, बोल जल्दी, नहीं तो जानती है ना कि हम क्या करेंगे। इतना कहकर उन्होंने ऊपर का कपड़ा उतार डाला। अब यह डर कर बोली, उसका नाम तो भोकू है। गेरुआ बोले, बस हो गया, यह मैं भी समझता हूँ। अब मुरलीधर के पास पहुंचकर उन्होंने सावधान कर दिया कि बड़ी मुस्तैदी से लड़की की खबरदारी करे, कोई किसी तरह हटा न देवे या और कुछ न करे। ऊपर से देह उतारने में बहुत देर लगी। रात के आठ बज गए और यह देर जानबूझकर की गई। कोई आठ बजे चुने हुए कई आदमी अर्थी पर चल लेकर चले। इस अवसर पर वहां किसी जरूरी काम के न होने से gerua baba ऑफिस चले गए। ऑफिस पहुंचकर gerua baba ने देखा तो उस नगीना नाम के लड़के को पास बिठाकर सुपरिटेंडेंट कुछ सोच रहे थे। फिर बोले, तुम चिंता मत करो, हम तो तुमको आदर करते थे और प्यार से पालते थे। यह सब तुमको होनहार देखकर किया था, लेकिन अब तुमको इस तरह भटकना नहीं होगा। अब अपने पिता के पास तुमको हम पहुंचाएंगे।
वह तुमको पाल पोस और पढ़ा लिखा कर सुशील गुणवान लड़का बनाएंगे। अब तुमको कमी किसी बात की नहीं रहेगी। बालक बोला, तो क्या सचमुच मैं अपने पिता को देख सकूंगा? हाँ हाँ। वाह, अब तो तब तो बड़े आनंद की बात होगी। अच्छा, वो भी मुझे पाकर सचमुच खुश हो गए। अरे वो तो बड़े कोमल चित्त के आदमी हैं, तुम्हारे वास्ते तो पागल हो रहे हैं। इसी समय gerua baba आ गए। इससे अलग कमरे में सुपरिटेंडेंट बुला ले गए। वहां बातें होने लगी। gerua baba ने कहा, अब तो मेरा काम बिल्कुल रास्ते पर आ चला है। कौन, चोरी वाला या खून वाला? दोनों ही, लेकिन आपने बड़ी जल्दी कर ली। गहने कहाँ है सो मालूम हो चुका है, और जिस चांडाल ने सुशीला की जान लेनी चाहिए थी उसको भी पहचान गया हूँ। गेरुआ बोला, चाही थी लेकिन जाहिर में तो खून कर चुका। हाँ, वह बड़ी बातें है, अभी थोड़ा काम और बाकी है। तो मेरी कुछ मदद चाहिए क्या? जी हाँ। अच्छा, पक्का हो हो चुका। अब कुछ संदेह तो नहीं है? अब बतलाइए ये बात कि कैसे पकड़ेंगे, वैसा बंदोबस्त है? मेरा आसामी रोड नंबर के मकान में रहता है, भोकू उसका नाम है। वह एक मनमानुस को सिखलाकर पक्का करके लाया है। इसी से अमीरों की बहु बेटियों के गहने जवाहरात वगैरह चोरी करवा ले जाता है। मुरलीधर के गहनों का सबूत मैं पा चुका हूँ। भोकू का घर चारों ओर से घेर लेना होगा, जिससे आसामी भाग न सके, क्योंकि वह इसी रात को एक बजे की गाड़ी से भागने वाला है। ठीक काम होने से सब माल भी मिल जाने का भरोसा है। अभी वह कुछ बेच नहीं सका है। मैं सब सर्राफा को खबरदार कर चुका हूँ। इसके सिवाय यह भी कहा जा नहीं सका भी उसको पकड़ने से माल मिलेगा। देखिए कहीं कुछ भूल न हो, सुपरिटेंडेंट ने कहा। नहीं साहब, सब ठीक है, लेकिन वही तो मुरलीधर की स्त्री देवी वाला का मकान है, सुपरिटेंडेंट ने कहा। हाँ, मैं भी ऐसा ही समझता हूँ। मैंने तो भोकू को देखा है, सुपरिटेंडेंट ने कहा। अरे आप उस चोर को देख चुके हैं? हाँ, मैं इस नगीना की बात इसकी माँ और भोकू दोनों के मुंह से सुन चुका हूँ। अच्छा, लड़के की बात कल पर रखिए। मेरा मामला ग्यारह बजे के भीतर सब ठीक ठाक हो जाना चाहिए। कुछ परवाह नहीं, मैं घेराव करने को आदमी भेजता हूँ। आप अपना बाकी काम ठीक ठाक कर लीजिए। बस मैं आधे घंटे में वहां जाऊंगा। वही गिरफ्तारी का सब सामान तैयार रखूंगा। थाने पुलिस के सब आदमी तैनात होंगे। मैं भी डीएसपी के यहाँ जाता हूँ। बहुत अच्छा, कहकर gerua baba चले गए। वहां से मुरलीधर के मकान पर पहुंचे और भीतर जाते ही फेंकनी की बुलाहट हुई। जब वह सामने आई, अकेले gerua baba ने कहा, देख फेंकनी, जो कुछ पूछता हूँ ठीक जवाब दे, नहीं तो जानती है तेरी क्या गति मैं करूंगा। वह सुनते ही घबरा गई। कुछ देर सहम कर बोली, क्या पूछते हैं? और सब बात पूछने से पहले तुमको मैं इतना बतला देना चाहता हूँ कि वह भोकू उसी रात को गिरफ्तार किया जाएगा। उसकी चोरी का पता लग गया है, उसका ठिकाना भी मालूम हो चुका है। अब वह भाग नहीं सकता। तुम यही ठीक बतला दो कि बबुई की चोरी के मामले में तुम क्या क्या जानती हो। तुम इसमें बात जानती हो, यह पता लग गया है। अगर झूठ कहोगी तो जेल में ठेल दी जाओगी।
इतना सुनते ही फेंकनी gerua baba के पाँव पर गिर पड़ी और गिड़गिड़ा कर बोली, मुझको जेल खाना मत भेजिए, सब ठीक मो कह देती हूँ। पहले हम लोग मेरठ में रहती रही। मेरा बाप डाकुओं के गोल में रहता था। मुझसे वह डाकुओं का लेने और लोभ में डालकर लोगों को लाने का काम लेते थे। एक बार वह पुलिस के हाथ में ऐसे पड़े कि भाग न सके, क्योंकि भागती बेर गोली खाकर गिर पड़े। उसी से उनकी जान चली गई। मैं पकड़कर जेल खाने भेजी गई। भोकू ने अपने वन मानुस से मुझको वहां से निकाला। मैंने वैसा कुछ कसूर नहीं किया था, खाली डाकुओं ने मुझे बुलाकर काम करा लिया था। इसी से वहां उन लोगों ने फिर गिरफ्तार नहीं किया। तभी से मैं भोकुआ के हाथ पड़ गई। वो कहता है कि वो कहता है न जाने उसके पास कौन सा कागज़ है, इससे हमको जब चाहे जेल खाने में डाल सकता है। मेरठ से मुझे वह यहाँ लेकर आया। मैं कई बड़े घरों में दाई थी। मेरा काम वही कि बहू बेटियों के गहने कहाँ रखे हैं, इसी खबर भोकू को देना। वही यह बात अपने वन मानुस को समझा देता है और वह भी ऐसा चालाक है कि समझ कर सब काम कर लेता है और गहना लाकर उसको दे देता है। जिस दिन प्यारी बबुई का गहना गया था, उस दिन मैंने वनमानुस को देखा था। ये समझा था कि डराने से छोड़कर भाग जाएगा। मैंने एक चाबी बहू के गहनों के बॉक्स का ताला खोलने के लिए उनकी चाबी का साचा बनवा लिया था। मैं बबुई को बहुत चाहती थी। मेरा इरादा नहीं था कि उनके गहने चोरी जाए। इसी से जब मैं डराई तब बॉक्स लेकर भागने लगी। मैंने इसको पकड़कर खींचा, इसी से बॉक्स खुल गया और मेरे हाथ में चोट आई। एक हाथ में तो गहना पकड़ा, लेकिन वन मानुस बड़ी ताकत वाला था, छीन कर ले भागा। उसने कई बार मुझे भोकू के साथ देखा था, यही खैर हुई, नहीं तो मेरी भी हालत वह बबुई की कर देता। हाय मोरी बबुई, ओह चांडाल के हाथ से तुमको मरना लिखा रहा। अच्छा, एक हीरा तुम्हारे घर में कैसा गया? मोह हैरान हूँ, जान पड़ता है खींचा खींची में कहीं मोरे कपड़े में रहा, बस साथ चला गया, मुँह को कुछ खबर नहीं। अब gerua baba फेंकनी को लेकर ऑफिस चले। वह डरने लगी, लेकिन बाबा ने कहा, अगर तुमने सच कहा है तो डरने की कुछ बात नहीं। ऑफिस से सब लोग देवी बाला के मकान को चले। वहां देखा तो पुलिस उस घर को घेर कर बैठी है, कोई किसी और भाग नहीं सकता। सुपरिटेंडेंट अवधेश नारायण ने पूछा, कुछ नई बात है? उसने जवाब दिया, जी नहीं, कुछ नहीं नहीं है। दो गाड़ीवान भीतर आए थे, वे चले गए हैं। हम लोग गाड़ी आने से पहले के आए हुए हैं, गेरुआ बोला। धक्का देते ही दरवाजा खुला। भीतर से एक ने कहा, गाड़ी कहाँ है? फिर एक गुट भीतर घुसा। बरांडे में सब सामान धरा तैयार मिला। सफर की तैयारी है। जान पड़ता है फेंकने से भोकू ने सुना था कि वन मानुस ने प्यारी को घायल किया और प्यारी ने जासूस को कह दिया है, इसी से इतनी जल्दी भागने की तैयारी हुई है। गेरुआ ने पूछा, वह नौकर भोकू कहाँ है? लौंडी ने कहा, कौन जाने, आज संध्या से कहा गया है, कह गया है कि आज नहीं आएगा। अच्छी तरह ढूंढने पर भी कहीं भोकू का पता नहीं चला। जब सब थक गए तब अवधेश नारायण ने कहा, चलो चोर कोठरी में देखे, उसमें जरूर मिलेगा।
ऐसा क्यों आप समझते हैं? जब मैं देवी बाला से मिलने आया था तभी पता लगा कि उसमें रहता है। अब gerua baba और आदेश नारायण कई आदमियों के साथ चोर कोठरी के खोज में जीने से उतरे तो किवाड़ की फाक में जरा रोशनी नजर आ रही थी। भीतर देखते हैं तो उसमें पुर्जे है, एक शीशी में दवा भी रखी है और कई तरह की दवा शीशियों में धरी है। भोकू चूल्हे के पास पिछोड़ा बैठा है। यह देखकर वह बड़े खुश हुए, लेकिन भोकू ऐसा तन्मय होकर काम करता था कि उसको कुछ खबर नहीं हुई जब तक gerua baba ने यह नहीं कहा, अब तो पिंजड़े में आ गए। जब उसने देखा गरज कर बोला, ओहो तुम लोग हो, कुछ परवाह नहीं। एक ही लात में रोशनी बुझाकर बोला, मुझे अब भी नहीं पाओगे। भोकू ने समझा कि अंधेरे में धक्का देकर निकल जाएंगे, लेकिन रोशनी बुझते ही अवधेश नारायण और gerua baba ने जासूसी लैंप जगमगा उठे। अब देखा तो उजियाले में खड़ा है, कहीं भागने का उपाय नहीं। उसने देखा तो हाथों में दो ओर से दो पिस्तौल की नाल उसकी खोपड़ी पर ताक रखी है। कुछ परवाह नहीं की और गरज कर पूछा, क्या कहते हो? जवाब मिला, बस हथकड़ी में बन जाए। उसने कहा, ऐसा मैं न करूंगा। यही कहकर तेजी से उसने एक पिस्तौल की नाल मुंह में करके लबलबी दबा दी। खोपड़ी उड़ी और वह गिर गया। देखा तो उसी घर में एक और मुरलीधर के सब गहने पड़े हैं। शोर सुनकर मालकिन नीचे आई। gerua baba ने पूछा, क्या हाल है? मालूम हुआ कि काशी जाने की तैयारी थी। आपको मालूम है हम लोग यहाँ क्यों आए हैं? नहीं, मैं तो नहीं जानती। हम लोग उस आदमी को गिरफ्तार करने आए हैं जिसने मुरली बाबू के गहने चुराए हैं। मेरे घर में चोर है? हाँ, और चोर को देखा भी है, गहने भी मिल गए हैं, लेकिन चोर बड़ा तेजी वाला है। उसने अपने आप को ही मार डाला। आप भी इसमें शामिल हैं। मैं भी? जी हाँ, ये चोर आपका नौकर है, नाम है भोकू। वो भोकू मेरा नौकर होने पर भी वह चोर है, ये मैं कैसे जान सकती हूँ? उसका भाव ऐसा दिखाई दिया कि वे ठीक विचार नहीं कर सके कि वह इसमें है या नहीं। gerua baba एक थैली में सब गहने उठाकर ले गए। पहले मरघट की खबर मंगाई। मालूम हुआ कि मुरलीधर अभी वहां नहीं पहुंचे हैं। झट उनके मकान पर पहुंचे, देखा तो बाप बेटी बैठे बातें कर रहे हैं। gerua baba ने सब गहने मुरली बाबू के सामने रखे। अब दोनों की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उनको दिए गए वचन के अनुसार उन्होंने पारितोषिक दिया। अब gerua baba का यश भी बहुत बढ़ गया। अब प्यारी का हाल संक्षेप में कह देना जरूरी है। gerua baba ने चोर की आंखों में धूल डालने की गरज से एक दवा प्यारी को पिला दी थी। इससे आदमी कई घंटों ऐसे ही हो जाता है कि बड़ा प्रवीण वैद्य डॉक्टर भी पहचान नहीं सकता कि मरा है या बेहोश है। उसी से प्यारी बेहोश थी। बाकी बातें पहले ही कही जा चुकी है। उनका मतलब यही था कि चोर समझेगा कि गब्दू के घाव से ही प्यारी बेहोश थी और मर गई। फिर होश में नहीं आई, न पता चला न कि, कि किसी ने क्या किया।
लेकिन अखबार में जैसा बयान छपा था उसकी ध्वनि से चोर ने ताड़ लिया कि उतनी संगीन चोट न होने पर भी जब वह मर गई तब दाल में जरूर कुछ काला है। उसी से भोकू ने जल्दी जल्दी भागने की तैयारी की थी। जब सामान बोरिया बिस्तर बनना तैयार कर लिया, gerua baba ने जांच कर ठीक निशाना दाग दिया और चोर गिरफ्तार हो गया। उसकी गिरफ्तार होने की खबर पाते ही मुरलीधर लड़की को ऊपर ले गए और उसके बाद वह होश में आई। अब प्यारी के मन में यही दुख हुआ कि नाहक उस दिन संदेह करके स्वामी को अपराधी समझ दुर्भाव दिखाकर चिट्ठी लिखी। इसके लिए भीतर बड़ी वेदना सी हुई जब सुना कि वनमानुस के हाथ से गिरा गहना पाकर स्वामी देने आए थे और उसी अवसर पर डाकू ने उन पर चोट की, तब प्यारी की तकलीफ का कोई किनारा न रहा। मुरलीधर सवेरे उठते ही दामाद से जाकर मिले और उन्होंने मूलचंद के आराम होने की बात लौटकर कन्या को सुनाई। फिर निरोग होने पर वह बड़े आदर से ससुराल में पधारे गए। दोनों ओर से बीती घटना कहकर अपना अपना दुख दूर किया गया। अंत में सबको सुख हुआ। जिसका परिणाम अच्छा हो वही अच्छा होता है। चोर गिरफ्तार होने के दूसरे दिन मुरलीधर बाबू के घर सुपरिटेंडेंट अवधेश नारायण पहुंचे और उनके बेटे का पता मिलने की बात उन्होंने कही। अब मुरलीधर की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उन्होंने बड़ी प्रसन्नता से इनाम देकर अपना वचन पूरा किया। सुपरिटेंडेंट ने इनाम लेकर उसमें से gerua baba को भी दिया और शेष सेवा समिति के स्थायी कोष में डाल दिया। बालक को धीरे धीरे अपना दिन फिरने का अनुभव हुआ। वह योग्य शिक्षक के हाथों में सौंपा गया। उसकी बुद्धि तीक्ष्ण थी, बड़ी तेजी से पढ़ने और बढ़ने लगा। फेकनी ने भोगू के हाथ में पढ़कर ही सब किया था। उसका प्रायश्चित करने के लिए अपने को सबसे छिपा कर रखा। वह स्वामी के पास जीते ही मर गई थी। बेटा बेटी के लिए भी मर चुकी थी। जिनसे आदर पाकर माता को आदर होता है, उस सुख से भी वंचित रही। मालकिन भी स्वामी की धन संपत्ति के उपभोग से दूर होकर एक कोने में दिन बिताती रही। महानुभाव मुरलीधर बेटा बेटी को लेकर सुख से दिन काटने लगे। बेटे की उम्र ब्याह बेटे की उम्र होने पर ब्याह दिया। प्यारी घर जाकर मूलचंद के घर की गृहिणी हुई। मुरलीधर बाबू का घर नगीना के रूप गुण और गृहलक्ष्मी पतोहू के आने से जगमगा उठा। दोनों ओर सुख संपत्ति विराजने लगी। भगवान ने उनका दिन फेरा, वैसे सबका फेरे। कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।